Very good morning to all of you. नमस्कार, सलाम दोस्तों, आप सबका तहे दिल से, हृदय तल से स्वागत करता हूं। This is Deepak Chaudhary, you are watching Exampur. मेरे अजीज दोस्तों, जैसा कि आपको यह ज्ञात है कि 17 जुलाई और 24 जुलाई को हमने क्लॉक पार्ट वन और पार्ट टू किया। क्लॉक पार्ट वन के हिस्से में आपने देखा कि कोण से संबंधित हर एक प्रश्न की बात की। 17 जुलाई क्लॉक पार्ट वन, उसके बाद 24 जुलाई को क्लॉक पार्ट टू की बात की और क्लॉक पार्ट थ्री आपका रह गया था, जिसके बारे में चर्चा आज करेंगे। तो इसलिए ये समय निकालकर आपको सूचित भी किया था, पिछले दो या तीन दिन से आपको सूचित कर रहा हूं कि सुबह सात बजे ये क्लास लूंगा। हाँ, कुछ विद्यार्थियों के लिए थोड़ा सा हो सकता है कि सर आ, मैं तो साढ़े सात पौने आठ में जगता हूं या मुझे सात बजे कोई काम होता है, हो सकता है, पर इसे कंप्लीट करना था क्योंकि पिछले सप्ताह भी कंप्लीट नहीं कर पाए थे, इसलिए ये समय निकालकर आपके सामने उपस्थित हूं। आप सभी साथियों को नमस्कार और स्वागत है आपका तहे दिल से, हृदय तल से। टॉपिक को बारे में आप परिचित हैं, ठीक है। हमें इस बात से फिलहाल मतलब नहीं कि विद्यार्थी उपस्थित है या नहीं, इंपॉर्टेंट ये है कि हमें उस हिस्से को कंप्लीट करना है जो क्लॉक पार्ट थ्री का जो बचा हुआ हिस्सा था उसको कंप्लीट। आपको याद है हम प्रश्न संख्या इक्कीस तक कर चुके थे और हम सब कुछ जान चुके थे, सुइयां कैसे मिलती हैं, कब मिलती हैं, कितनी बार मिलती हैं और इनसे संबंधित प्रश्नों की बात की थी। यदि आपको इन सारी बातों की याद हो, ठीक है, तो मैं बार बार आपसे कहता हूं, किस बात के लिए कहता हूं, रिवीजन और टेस्ट सीरीज के बारे में कहता हूं। तो रिवीजन जो आपको मैंने बोला था कि आपने रिवीजन किया, क्या आपने क्लॉक पार्ट वन मुझे बताने का प्रयास किया, क्या क्लॉक पार्ट वन और पार्ट टू का, अगर आपको क्लॉक पे कमांड चाहिए, पीईटी की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों से खास तौर पे आग्रह है कि क्लॉक और कैलेंडर आपके विषय में, आपके सिलेबस में है और साथ ही साथ कांस्टेबल तो है ही है, उनके सिलेबस में तो सब कुछ है, तो चैप्टर वाइज रिवीजन और साथ ही साथ टेस्ट लगाने वाली बात। लेकिन मुझे अभी भी लगता है कि बहुत सारे स्टूडेंट ये होंगे कि चैप्टर वाइज रिवीजन पे फोकस नहीं करते होंगे, केवल REASONING नहीं, हर एक विषय। और फिलहाल मैंने आपसे कहा था कि REASONING में आप क्लॉक को रिवाइज कर लीजिएगा, जरूर कर लीजिएगा। <clears throat> तो मैं न्यू स्टूडेंट है या पुराने हैं, doesn't matter, the matter is what, पिछली चीजों को आपको रिवीजन करना पड़ेगा। मैं सीधी बात कहूंगा, अगर आप इस क्लॉक पार्ट थ्री को समझना चाहते हैं तो क्लॉक पार्ट वन और पार्ट टू को आपको देखना पड़ेगा। <clears throat> देखिए दोस्त, वो वाली बचकाना वाली बात नहीं, मैं ये कहूंगा कि नहीं हो जाएगा, कर लेंगे। अगर आपको इस चैप्टर पे कमांड चाहिए तो पार्ट वन और पार्ट टू पे कमांड आपको करना पड़ेगा। <clears throat> कोई दिक्कत? आइए, और बाकी आप परिचित हैं, पीईटी की तैयार डेट एक्सटेंड हो चुकी है, उसी को ध्यान में रखकर यूपी ट्रिपल एस सी पैट के लिए अभिमन्यु बैच आपके समक्ष है और इसमें एप्लीकेशन पे एक्सक्लूसिव है, तो जाइए अभिमन्यु बैच से जुड़ जाइए, एप्लीकेशन पे है प्रॉपर तरीके से। और जाहिर सी बात है, आपको फीचर्स के बारे में क्या बताऊं, फीचर्स बताना मुझे नहीं लगता है कि इसका परिचय भी देना चाहिए, आप स्वतः जानते हैं, ठीक है, स्वतः जानते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसमें प्रॉपर प्लान, लेसन प्लान है, कौन सा टीचर कौन से टाइम में कौन सा सब्जेक्ट कौन से टॉपिक को पढ़ाएंगे प्रॉपर। आज 12 अगस्त है तो कौन से टीचर की कितने बजे क्लास है, जैसे मेरी क्लास है, मेरी क्लास है 10 बजे अभिमन्यु बैच में, 9 अगस्त से ये कार्यक्रम शुरू हो चुका है, ये बैच अभिमन्यु बैच 9 अगस्त से, तो इसलिए बाद में आप अगर एडमिशन लेते हो तो आपको रिकॉर्डेड क्लास देखनी पड़ेगी, साथ ही साथ आप पे एक लोड होगा। तो आज मैं 12 अगस्त है 10 बजे क्लास लूंगा, टॉपिक सब विषय REASONING होगा और टॉपिक होगा ranking part three. Ranking part three में बताऊंगा बीच में कैसे निकालते हैं, मिनिमम कैसे ज्ञात करते हैं, मैक्सिमम, इन सब बातों की जानकारी दूंगा। क्लियर है बातें? आइए आइए, आपको याद होगा ये सब इन सब बिंदुओं की बात हम कर चुके थे, इन सब बिंदुओं की बात हो चुकी थी, हो चुकी थी ना, इन सब बिंदुओं की बात हो चुकी थी। उसी के आधार पे हम यहाँ पे क्या करेंगे, आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे, ठीक है, क्या करेंगे, आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। तो आपसे आग्रह है कि प्रॉपर तरीके से आप देखने का प्रयास करिएगा कैसे और किस प्रकार से हम प्रोसीड कर सकते हैं, ठीक है, कैसे और किस प्रकार से हम प्रोसीड कर सकते हैं। ध्यानपूर्वक देखें, आपको याद होगा ये सारी बात हम कर चुके थे। हम 21 प्रश्न तक, एक क्वेश्चन नंबर 21 तक हम सॉल्व कर चुके हैं। कहां तक सॉल्व कर चुके हैं? प्रश्न संख्या 21 तक हम सॉल्व कर चुके हैं। जब हम प्रश्न संख्या 21 तक सॉल्व कर चुके हैं तो अभी हमें, अब हमें किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। क्लियर है? ध्यानपूर्वक देखें तो यहां तक सॉल्व कर चुके थे। मैं आपसे यही पूछ रहा था कि सुइयां जो है मिलती कब है और कितनी बार है ना, तो आपसे ये पूछा था सवाल, पिछली क्लास की बात है, मुझे याद है, ये सवाल मैंने पूछा था आपसे। उत्तर बताने का प्रयास करें क्या होगा। ये याद है 11 से 5 बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयों कितनी बार, कितनी बार एक दूसरे के साथ होंगी, बताने का प्रयास करिएगा। कितनी बार एक दूसरे के साथ होंगी, कौन? दोनों सुइयों कितनी बार एक दूसरे के साथ होंगी, एक बजे से पांच बजे तक दोनों सुइयां कितनी बार एक दूसरे के साथ होंगी, प्लीज टेल मी। चूंकि आपको मैंने अगर शॉर्टफॉल की अगर बात बताई जाए तो आपको शॉर्टफॉल की बात बताई गई थी, याद है शॉर्टफॉल की बात? अगर मिलने की बात होंगी, कितनी बार मिलेंगी, तो आप जानते हैं कमी पर मिलेंगी में कमी कहां पर होंगी, एक की कमी, एक की कमी कहां पर, एक की कमी कहां पर होगी, एक की कमी कहां पर होंगी, यह बताना है कि एक की कमी कहां पर होंगी। तो आपको यह बता देता हूं, और मिलेंगी का मतलब आप जानते हैं, ग्यारह से ग्यारह से बारह, ग्यारह से बारह नहीं मिलती हैं सुइयां, ठीक बारह बजे सुइयां क्या होती, एक बार मिलती हैं, और बारह से एक, बारह से एक सुइयां नहीं मिलती हैं। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो सुइयां दो घंटे में, ग्यारह से एक कितने घंटे हुए, दो घंटे में सुइयां दो घंटे में कितनी बार मिलती है, एक बार। क्योंकि ग्यारह से एक कितने घंटे हुए, ग्यारह से एक दो घंटे हुए, दो घंटे में मात्र एक बार मिलती है। तो कमी कहां पर हुई, ग्यारह से एक के बीच में कमी हुई, दो बार मिलना चाहिए चूंकि दो घंटे हैं। तो याद रखिएगा ग्यारह से एक के बीच क्या हुई, एक की कमी हुई, यहीं पर कमी होंगी। कहां पर कमी होंगी, यहीं पर कमी होंगी। इस बात का इल्म रहे, इस बात का ध्यान रखिएगा कि यहीं पर कमी होंगी, इस बात का ध्यान रहे कि यहीं पर क्या होंगी, कमी होगी, ध्यान रहे इस बात का। आगे चलते नेक्स्ट, क्लियर है बातें, ये बातें क्लियर है या नहीं? ग्यारह से एक के बीच सवाल आइए, सवाल सॉल्व करते हैं। सवाल पूछ रहा है कि एक दूसरे के साथ होंगी, कितनी बार एक दूसरे के साथ होंगी, मतलब मिलेंगे। ग्यारह से पांच, ग्यारह से पांच, आप समझ लीजिए ग्यारह से पांच कितने घंटे होंगे, बस इतना जान लीजिए। ग्यारह से पांच घंटों की संख्या की बात की जाए तो जाहिर सी बात है, देख लीजिए ग्यारह से पांच के बीच घंटों की संख्या की भी बात की जाए तो टोटल घंटे कितने हो जाएंगे, जाहिर है घंटों की संख्या हो जाएंगी सात घंटे। सात घंटे, क्लियर है बातें? सात घंटे या छह घंटे? छह घंटे हो जाएंगे, ग्यारह छह सत्रह है ना, छह घंटे, छह घंटे, बहुत बढ़िया। छह घंटे में सुइयां कितनी बार, छह घंटे में डायरेक्ट लिखिए। देखिए मिलने की जब भी बात आएंगी एक दूसरे से कब मिलेंगी, तो मैं आपसे यही कहूंगा कि सुइयां जब मिलेंगी तो कहने का मतलब है एक घंटा में एक बार, दो घंटे में दो बार, तो छह घंटे में कितनी बार, हमेशा याद रखिएगा छह घंटे में कितनी बार, एक घंटे में एक बार, तो छह घंटे में कितनी बार, आप बताने का प्रयास करिएगा कितनी बार, बस सिंपली बता दीजिए। तो छह घंटे में छह गुना एक कितनी बार, छह बार। ये तो आपने उत्तर दे दिया कि एक घंटा में एक बार तो छह घंटे में छह बार। अब आप तलाशिए, पहले नॉर्मल उत्तर दीजिए, पहले नॉर्मल उत्तर दीजिए, एक घंटा में एक बार तो छह घंटे में छह बार। क्या ग्यारह से लेकर पांच तक कुछ घटेगा? प्लीज टेल मी, ग्यारह से लेकर पांच तक कुछ घटेगा? आपके कमेंट को प्रॉपर तरीके से एक बार देख लूं और बताने का प्रयास करिएगा कि ग्यारह से पांच के बीच में कुछ घटेगा। Please tell me all of you, बताने का प्रयास करिएगा। क्या ग्यारह से पांच के बीच में ग्यारह से एक के बीच का वक्त आएगा? बस हां या ना में जवाब दीजिए। ग्यारह से एक के बीच में एक के बीच का वक्त आएगा या नहीं? बहुत बढ़िया, आएगा या नहीं? बिल्कुल आएगा, आएगा ना दोस्त? वेरी गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आएगा ना? बस यही बताने का प्रयास करिए। एक सेकेंड में जरा सा कमेंट का दोस्त, हम्म, कमेंट्स को देख लीजिए एक बार, ठीक है, आएगा। इसका मतलब है कि जाहिर सी बात है, जब आप इस प्रश्न को करने जाएंगे तो एक की कमी आएंगी। कितने की कमी? एक की कमी आएंगी, क्योंकि ग्यारह से एक बार घटेगा। एक बार घटेगा तो छह माइनस एक कितना होगा? पांच बार होगा। छह माइनस एक कितना होगा? पांच बार होगा। दिए गए प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प A is correct, A will be the answer. किसी को कोई दिक्कत? एक खुर्शिदा खातून कह रही हैं कि सर समझ में नहीं आ रहा है। देखिए मैं सीधी बात करूंगा, आप कहेंगे कि सर आप एरोगेंट हैं, आप घमंडी हैं। घमंडी नहीं हूं मैं, ना ही एरोगेंट हूं। मैं बस इतना कहूंगा कि ये बातें पूरी तरह से समझाई जा चुकी है पिछली क्लास में। आप सभी साथी को मैंने कहा था सत्रह जुलाई और चौबीस जुलाई का आप क्लास, क्लास देख लें, ये बातें समझाई गई है। जो अजीज दोस्त यहां पे उपस्थित है वो जानते हैं, वो जानते हैं। और अगर मैं इसको विस्तार से समझाना चाहूंगा तो फिर मैं फ्लैशबैक वाली बात होगी, फिर मैं रिकैप ही करता रहूंगा पूरी क्लास। इसलिए ध्यानपूर्वक देखिए, कोई दिक्कत नहीं, आके जाए। और याद रखिएगा, ये बिंदु याद रखिएगा, कमी की बात याद रखिएगा, मिलेंगी कॉन्साइट के केस में ग्यारह से एक के बीच में एक की कमी होती है, दो घंटे में दो बार होना चाहिए, लेकिन एक बार यहीं पर कमी होती है। बाकी अगर प्रश्न पूछे तीन से चार के बीच सुइयां मिलेंगी, हाँ बिल्कुल मिलेंगी एक बार। चार से पांच के बीच, हाँ बिल्कुल मिलेंगी एक बार। पांच से छह के बीच बिल्कुल एक बार मिलेंगी। छह से सात के बीच बिल्कुल एक बार मिलेंगी। अगर आप देखेंगे तो तीन से लेकर पांच तक कितने घंटे हुए? दो घंटे हुए, तो दो बार। तीन से छह ले छह कितने घंटे हुए? तीन घंटे हुए, तो तीन बार। तीन से सात के बीच कितने घंटे हुए? अगर आप देखेंगे तो चार घंटे हुए, तो चार घंटे में चार बार दिख नहीं रहा है, चार घंटे में चार बार। बाकी कोई समस्या नहीं है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट, अगला सवाल। अगला सवाल आपके समक्ष, प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास करिएगा, धैर्य से प्रश्न का उत्तर दीजिए, क्या होगा? धैर्यपूर्वक प्रश्न का उत्तर दीजिए, क्या होगा, किस प्रकार से हम बना सकते हैं। सवाल है सात से आठ बजे के बीच किस समय घड़ी की सुइयां एक साथ होंगी? किस समय एक साथ होंगी घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ होंगी सात से आठ बजे के बीच के समय? प्लीज टेल मी, सात से आठ बजे के बीच के समय किस समय घड़ी की सुइयां एक साथ होंगी?
Please tell me all of you. इसलिए प्लीज अगर आप कह रहे हैं कि सर समझाइए, इसका मतलब पिछली क्लास को आपने देखा नहीं है, हाँ तो आप बता दीजिए। कोई भी अब लिंक करके पढ़ा रहा हूं तो अचानक ये कैसे समझ में आएगा? कोशिश करें फिर भी। लेकिन 17 जुलाई 24 जुलाई की क्लास आपके पास, जाके प्लेलिस्ट में देखें reasoning by Deepak sir, UP constable, UPSSSC PET में आपको दिख जाएगा, हम्म, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं। अब खैर, लेकिन फिलहाल समझने का प्रयास है, इसलिए मैंने लगातार 2-3 दिन से बोल रहा हूं, लेकिन बात का तवज्जो नहीं है। 7 से 8 बजे के बीच किस समय घड़ी की सुइयां एक साथ होंगी? फिर आपसे पूछा सात, 7 से 8 बजे के बीच। यह बहुत साधारण सवाल है, इसको तो नॉर्मली आप निकाल सकते हैं क्योंकि आप सीख चुके हैं। 12, इसे कैसे बता सकते हैं? बारह बटे ग्यारह, सात बजाएंगे ना तो गुना 35, ये मिनट कितना बजकर सात बजकर, यही तो है, ऐसे तो निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा बारह गुना पैंतीस, बारह गुना पांच साठ, बारह तिया छत्तीस, चार सौ बीस बटे ग्यारह मिनट सात बजकर कितना हो जाएगा ये सात ग्यारह तिया तैतीस और नौ ग्यारह नब्बे और ग्यारह अठे अट्ठासी अड़तीस, दो बटे ग्यारह मिनट कितना बजकर तो सात बजकर, कितना बजकर तो सात बजकर अड़तीस दो बटे ग्यारह मिनट। विकल्प के अनुसार चले तो विकल्प डी दिए गए प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आप कहेंगे सर सी होना चाहिए सात बजकर अड़तीस मिनट, एग्जैक्ट क्या है? सात बजकर अड़तीस दो बटे ग्यारह पर दोनों सुइयां आपस में एक साथ मिलेंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा प्लीज। कोई दिक्कत किसी को? Thank you so much, बहुत बढ़िया। तो हमें एग्जैक्ट उत्तर देना, ये नहीं कि सर ये लगभग पास है। हाँ, अगर ये, अगर विकल्प में यहां पे लिखा होता सात बजकर उनतालीस मिनट ऐसा लिखा होता तो आप विकल्प सी को चु-, मतलब अगर ऐसा लिखा होता सात बजकर, अ, मेरे ख्याल से इकतालीस मिनट तो विकल्प सी को चुनते। अगर उनतालीस भी होता तो प्रॉपर तरीके से देख लेते किधर झुकाव है, अड़तीस की तरफ या उनतालीस की तरफ, ये जरूर आप देख लेते। हम्म? खैर, तो दिए गए प्रश्न का उत्तर होगा ये, इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा सात बजकर अड़तीस दो बटे ग्यारह मिनट। और एग्जैक्ट है तो एग्जैक्ट ही तो देंगे, इसलिए अपने मन से मानने की आवश्यकता आपको नहीं है, याद रखिएगा इस बात का। नेक्स्ट आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं। समय कहता है 3 से 4 बजे के बीच। प्रश्न आपसे क्या कह रहा है? 3 से 4, क्या कह रहा है प्रश्न? समय 3 से 4 तक में घंटे तथा मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी? 3 से 4 के बीच आपस में मिलने की बात है, बहुत सामान्य प्रश्न है चूंकि आप जानते हैं। बारह बटे ग्यारह, देखिए बहुत सारी चीज आपकी रिवीजन भी हो जाएगा और आगे मैं बताऊंगा शॉर्टफॉल और उसके आगे बताऊंगा स्लो एंड फास्ट।
उसके बाद समाप्त। तो देखते जाइएगा, तीन से चार में घंटे तथा मिनट की सुइयाँ कब आपस में मिलेंगी? तीन से चार के बीच बोला तो गुणा क्या कर दें? पंद्रह कर दें, क्योंकि तीन बजाना पड़ेगा ना, तो गुणा पंद्रह मिनट कर दें, कितना बचकर? तो ज़ाहिर सी बात है हमने बेस तीन लिया तो तीन बजकर, हम्म? बेस तीन लिया तो तीन बजकर, इसे आप सॉल्व करेंगे ये 180 हो जाएगा, आसानी से आप उत्तर दे देंगे एक सौ अस्सी बटे ग्यारह मिनट, कितना बजकर? तीन बजकर। अब आपके दिमाग में ये बात आएगी ये बारह बटे ग्यारह क्या बला है, ये बारह बटे ग्यारह क्या बला है? अगर आप इसे जानना चा-, चाहते हैं तो पिछली क्लास को देखें और समझने का प्रयास करें। अगर मैं इसको बताने व्याख्या करने जाऊँगा तो जाहिर सी बात है हम पिछली क्लास में ही फिर डूबे रहेंगे, हम आगे बढ़ ही नहीं सकते, क्योंकि हर दिन नया विद्यार्थी आएगा और नया विद्यार्थी कहेगा कि सर कैसे हुआ। जाहिर सी बात है उसे बताते बताते सारी क्लास पिछली क्लास ही कहलाएगी। इसलिए ट्राई योर लेवल बेस्ट। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि पिछली क्लास से संबंधित है ये। ये क्लॉक थ्री क्यों लिखा है, थंबनेल पे यूँ ही नहीं लिखता हूँ मैं। जो बात आपको पोस्टर में दिखेगा, जैसे थंबनेल जो होता है आप देखते हैं जब क्लास शुरू होने के पहले पोस्टर लगा होता है, चैप्टर का नाम है ना, शिक्षक का नाम, सब कुछ ऐसे ही नहीं लिखा दिया, लिख दिया गया क्लॉक थ्री। क्लॉक थ्री का मतलब क्लॉक का तीसरा हिस्सा है ये। इस बात को इल्म है ना, आप जानते, ध्यान रखिएगा। आगे चलते नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है कि शाम चार से रात दस तक घड़ी की दोनों सुइयाँ कुल कितनी बार एक दूसरे से मिलेंगी? दो। एक प्रश्न पे दो प्रश्न का उत्तर देना है। एक प्रश्न है ना, उस पे आधारित दो प्रश्न, रोमन में वन और टू है। तो आइए हम पहले बात करते हैं, हम पहले बात करते हैं। सवाल है चार से दस का, चार बजे से और शाम चार बजे का मतलब है फोर पीएम की बात है। फोर पीएम से कहां की बात है? फोर पीएम से टेन पीएम की बात है। सवाल आपसे पूछा फोर पीएम से टेन पीएम की बात है। प्रश्न क्या है? प्रश्न बहुत साधारण है। पहला प्रश्न पूछा आपसे, कुल कितनी बार एक दूसरे से मिलेंगी? मिलने का मतलब आप जानते हो ओवरलैपिंग का केस, कितनी बार मिलेंगी। जब आप मिलने की बात करते हैं तो कितने घंटे की बात है? जाहिर सी बात इसमें छह घंटे की बात है। कितने घंटे की बात है? छह घंटे की बात है। गौर से देखिएगा, कितने घंटे की बात है इसमें? छह घंटे की बात है। कितने घंटे की बात है? छह घंटे की बात है। जब आप इस प्रश्न को करने जाते हैं तो छह घंटे में कितनी बार? आप भी इस बात को जानते हैं कि छह घंटे में कितनी बार, तो छह घंटे में छह बार। छह घंटे में कितनी बार, तो छह घंटे में छह बार। <clears throat> उसके बाद फिर आपसे प्रश्न कहता है क्या कोई कमी आएगी? आप ही बता दीजिए क्या कोई कमी आएगी? छह घंटे में छह बार हो गया, कोई कमी आएगी?
कि सुबह शाम चार बजे से लेकर दस बजे तक क्या ग्यारह से एक के बीच का समय शामिल है? आपको देखिए, जब सुइयाँ मिलती हैं तो कमी पता होना चाहिए कि कहाँ पर कमी आ सकती है। शाम चार बजे से लेकर रात्रि दस बजे तक क्या ग्यारह से एक के बीच का समय शामिल है? मुझे हाँ या ना में जवाब दे, क्या समय शामिल है या नहीं? Please tell me all of you. जितने भी साथी यहाँ उपस्थित है बताने का प्रयास करिएगा, समय शामिल है या नहीं। <clears throat> समय चार से हम दस के बीच जाते हैं, पाँच बजता है, छह बजता है, सात, आठ, नौ और दस बजता है। समय शामिल नहीं है तो छह घंटे में डायरेक्ट बोल दीजिए, छह घंटे में छह बार, कुछ भी नहीं घटेगा इसमें। अगर कोई साथी घटा रहे हैं तो इसमें कुछ भी नहीं घटेगा, किसी प्रकार का कोई घटाव नहीं होगा। फिर आगे चलते हैं, अगले बिंदु की कुल कितनी बार एक दूसरे के विपरीत होंगी। क्योंकि आप जानते हैं विपरीत का आपको शॉर्टफॉल पता है कि विपरीत कहां पे कमी होती है। विपरीत आपको बता दूँ कि कहां पे विपरीत की कमी होती है, यहां भी एक की कमी होती है, याद रखिएगा। पाँच से छह विपरीत की बात बता रहा हूं, विपरीत मतलब 180 डिग्री की बात बता रहा हूं, विपरीत उसे ही कहते हैं विपरीत, 180 डिग्री की बात बता रहा हूं। पाँच से छह की बात करें, पाँच से छह में सुइयाँ विपरीत दिशा में नहीं होती है। हाँ, लेकिन छह बजे ठीक विपरीत दिशा में हो जाती है एक बार, और छह और सात के बीच भी सुइयाँ विपरीत दिशा में नहीं होती है। तो पाँच से सात के बीच कितने घंटे हुए? दो घंटे हुए। तो दो घंटे में सुइयाँ विपरीत दिशा में कितनी बार होती हैं? एक बार होती हैं। दो घंटे में सुइयाँ विपरीत दिशा में कितनी बार होती हैं? तो एक बार होती हैं। इस बात का इल्म रहे, इस बात का ध्यान रखिए। आइए प्रश्न, कुल कितनी बार एक दूसरे की विपरीत होंगी? सवाल है 4 पीएम से लेकर कहां तक? 4 पीएम से लेकर कहां तक? 4 पीएम से लेकर 10 पीएम तक की बात है। 4 पीएम से लेकर 10 पीएम तक की बात है। तो कितने घंटे हैं? छह घंटे की बात। कितने घंटे? छह घंटे की बात है। तो छह घंटे में तो पहले नोट कर लीजिए, छह घंटे में छह बार तो बनेंगी बनेंगी, क्योंकि विपरीत पता है कितनी होती है, विपरीत भी एक घंटा में एक बार बनती है, और दोनों सुइयाँ भी क्या होती हैं, एक घंटा में एक बार मिलती हैं, और ये विपरीत एक घंटा में एक बार होती है। बस दोनों का शॉर्टफॉल में अंतर है। ये जो मैं कह रहा हूं शायद आप समझ पा रहे होंगे कि इसका जो शॉर्टफॉल होता है वो होता है पांच से सात। अगर चार बजे से लेकर दस बजे तक पांच से सात के बीच का समय शामिल हो गया तो कमी आएगी। क्या कमी आएगी? बिल्कुल कमी आएगी। छह माइनस एक कर लें तो कितनी बार? तो पांच बार। छह माइनस एक कर लें तो कितनी बार? तो उत्तर होगा पांच बार। दिए गए प्रश्न पे चले तो आंसर होगा विकल्प A is correct, A will be the answer. Very good morning, कोई दिक्कत नहीं है, ध्यानपूर्वक देखें बस ध्यान से कि क्या मैं बताने जा रहा हूं। इसलिए मैंने आपको कहा था, वचन दिया था, उसी वचन को दोहराने के लिए आज सुबह सात बजे उपस्थित हूं। प्रमाणिकता, आपके वचन को जो दिया निभाने के लिए, फरमाने के लिए, आपको बताने के लिए उपस्थित हूं। क्लियर है? देख लीजिए प्रॉपर तरीके से।
<clears throat> क्या दिख नहीं रहा है? कट रहा है कुछ? क्या कटना तो नहीं चाहिए मेरे ख्याल से, सब कुछ तो दिख ही रहा है स्पष्ट था, सारी चीजें सम, सामने दिख रही हैं क्योंकि मेरे समक्ष है इसलिए मैं देख पा रहा हूं कि आपको भी यही दिख रहा होगा जो मुझे दिख रहा है। क्लियर है सारी बातें? Very good morning to all of you. आपने दोनों का उत्तर दे दिया ना, किसी प्रकार की कोई साथी को दिक्कत, किसी प्रकार की परेशानी? <laughs> बहुत बढ़िया, नेक्स्ट आगे चलते हैं, आगे चलिए। फिर प्रश्न आपके, आपके पास ऊपर लिखा है कहानी, उस पे आधारित है दो प्रश्न, उत्तर देने का प्रयास करिएगा, क्या होगा, किस प्रकार से बना सकते हैं। प्रश्न कहता है सुबह 11 से 5 बजे, प्रश्न क्या कहता है, सुबह 11 से 5 बजे तक घड़ी की दोनों सुइयां कुल कितनी बार एक दूसरे से मिलेंगी। सुबह 11 से 5 बजे, 11 एम मतलब है ना, और 5 बजे, शाम 5 बजे ना, 11 से 5 बजे का मतलब 11 एम से 5 पीएम की बात है। सुबह 11 बजे से 5 बजे की बात हो तो आप बता सकते हैं कितने घंटे की बात है। जाहिर है 6 घंटे की बात है। कितने घंटे की बात है? 6 घंटे की बात है। प्रश्न आपसे क्या पूछा? प्रश्न पूछा कुल कितनी बार एक दूसरे से मिलेंगी दोनों सुइयां, कुल कितनी बार एक दूसरे से मिलेंगी दोनों सुइयां। जाहिर सी बात है 6 घंटे में सिंपल सी बात है, मिलेंगी की बात है तो डायरेक्ट लिखो 6 घंटे में 6 बार। डायरेक्ट लिखो कि 6 घंटे में 6 बार, एकदम आंखें मूंद के लिखो, क्योंकि एक घंटा में एक बार मिलती है तो 2 घंटे में 2 बार, 3 घंटे में 3 बार मिलने की बात है। बस 90 डिग्री एक घंटा में 2 बार, वहां और भी डिग्री लेकिन 70 डिग्री भी, 75 डिग्री भी, लेकिन पॉइंट है हमारा मतलब 90 डिग्री से है, ज्यादातर पूछा जाता है। परंतु याद रखें कि 90 डिग्री 2 बार, और जब मिलती है तो एक घंटा में एक बार, 90 डिग्री एक घंटा में 2 बार, और जब विपरीत दिशा में होती है तो एक घंटा में एक बार। खैर 6 घंटे में 6 बार, कुछ घटेगा क्या? आप बताने का प्रयास करिएगा, कुछ घटेगा क्या? यदि आप बता देंगे तो चीजें बेहतर हो जाएंगी। प्लीज टेल मी, कुछ घटेगा क्या? प्रश्न आपसे पूछा है कुल कितनी बार एक दूसरे से मिलेंगे, कुछ घटेगा क्या? तो 6 घंटे में कितनी बार? 6 बार। क्या माइनस करके कुछ घटा सकते हैं? क्या 11 बजे से लेकर 5 बजे तक 11 से 1 के बीच का समय शामिल है? बिल्कुल समय शामिल है। तो 6 माइनस 1 कितना होगा? 5 बार। 6 माइनस 1 कितना होगा? 5 बार। फिर कहता है कुल कितनी बार एक दूसरे के विपरीत होंगी, कुल कितनी बार एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगी। तो आपके पास समय क्या है? 11 एम से लेकर कहां तक है? 11 एम से लेकर कहां तक है? 5 पीएम तक है। 11 एम से कहां तक है? 5 पीएम तक है। और फिर यदि आप ये करते हैं, गौर से देखिएगा, एक दूसरे के विपरीत होंगी तो कितने घंटे हुए? ये आपके पास हो गए 6 घंटे।
कितने घंटे हुए? ये आपके पास हो गए छह घंटे। कितने घंटे? छह घंटे। तो कुल कितनी बार एक दूसरे के विपरीत होंगी, प्रश्न कह रहा है ना। तो मुझे बस बता दीजिए कि 11 से लेकर 5 तक कहीं 5 से 7 के बीच का समय शामिल है क्या? 5 से बीच का समय शामिल है क्या? डायरेक्ट पहले लिख दीजिए छह घंटे में छह बार। अब आप तय करिए कुछ घटेगा क्या? डायरेक्ट लिखिए छह घंटे में छह बार, छह घंटे में छह बार, यहाँ घटा। क्या यहाँ घटेगा क्या? घटेगा तब जब विपरीत दिशा के केस में आपको मालूम मालूम होना चाहिए कि पाँच से सात के बीच का समय शामिल होगा, तभी वो घटेगा, अन्यथा नहीं घटेगा। अर्थात पहले प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? पाँच बार, दूसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा छह बार। देख सकते हैं आप आसानी से। यह बात स्पष्ट है, किसी को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से, ठीक है। ध्यानपूर्वक देखेंगे तो प्रश्न का उत्तर आप आराम से दे सकते हैं। ध्यानपूर्वक देखें और एक एक बिंदु को समझने का प्रयास करेंगे। और आपको यह पता होना चाहिए कि यहाँ पे क्यों एक घटा और यहाँ पे क्यों नहीं घटा। चूँकि वे विपरीत दिशा पूछा गया, इस बात का ध्यान रखें, विपरीत दिशा के केस में, अपोजिट के केस में, 180 डिग्री के केस में, चाहे विपरीत बोलो इसे या 180 डिग्री बोलो या 30 मिनट बोलो, उस केस में पाँच से सात के बीच का समय अगर इस समय के दरमियान आएगा तभी घटेगा। सुबह 11 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक कुल छह घंटे होते हैं। सुबह 11 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक 5 से 7 के बीच का समय शामिल नहीं है, अर्थात नहीं घटेगा। और आप जानते हैं जब मिलेंगी की बात होंगी, यहाँ पे क्या है पहला प्रश्न, यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछा मिलेंगी, यही तो प्रश्न पूछा मिलेंगी की, और यहाँ पे प्रश्न आपसे क्या पूछा, यहाँ पे प्रश्न पूछा विपरीत दिशा क्या प्रश्न है। तो ज़ाहिर सी बात है मिलेंगी में 11 से 1 के बीच का समय शामिल होगा तो घटेगा, अन्यथा नहीं घटेगा। और 11 से लेकर 5 तक में 11 से 1 के बीच का समय शामिल है, इसलिए घटा। और चूँकि आप यहाँ भी जानते हैं, यहाँ देखिए 4 से लेकर 10 तक में 11 से 1 के बीच का समय शामिल नहीं है। यहाँ भी आपने मिलेंगी का केस निकाला था, अब यहाँ पे नहीं घटा, छह घंटे में छह बार, और यहाँ पे विपरीत दिशा में निकाला तो घटा। क्यों घटा? चार से लेकर दस तक में, सुबह शाम चार से रात दस तक में पाँच से सात के बीच का समय शामिल है, इसलिए आपने एक घटा दिया। ज़ाहिर सी बात है। अंतर समझिए, अंतर समझने का प्रयास करिए मित्र, प्रश्न की प्रकृति समझिए। प्रश्न आपसे क्या कहता है, ध्यानपूर्वक देखिए। प्रश्न कहता है कि दो से तीन बजे के बीच किस समय घड़ी की सुइयाँ विपरीत दिशा में होंगी? किस समय? दो से तीन के बीच आपसे प्रश्न पूछा किस समय।
किसका नाम लो? रावण गेमिंग। <laughs> पीजीएल, पागल लड़का, पागल लड़का क्यों नहीं घटेगा, इसका कारण बताइए। मेरे साथी, मेरे दोस्त, मेरे स्नेही, मेरे करीबी, क्या अंतर, क्या आपको कारण बताऊं? सारे कारण बता चुका हूं। क्या पिछली क्लास से वाकिफ हैं आप? क्या मैं इसी क्लास में समाप्त कर दूं? पिछली क्लास से वाकिफ हैं आप। आप अचानक उपस्थित होते हैं और आप पूछेंगे कारण बताइए, यह नहीं होगा मित्र। ऐसा आप कहेंगे तो यह नहीं संभव है। अगर आपको कारण जानना है, सारे कारण की चर्चा हुई है पार्ट वन और पार्ट टू में, हुँ? इसलिए मैंने आपको वचन दिया था, उसी वचन को निभाने आज सात बजे से उपस्थित हूं कि आपको कोई समस्या ना हो, दिक्कत ना हो, कंप्लीटली कंप्लीट पढ़े। और मैंने आपको वचन दिया था यदि कोई भी टॉपिक शुरू करूंगा उसे कंप्लीटली कंप्लीट करूंगा, ये नहीं कि आधे अधूरे में छोड़ दूंगा। अगर कोई टॉपिक उठाया तो कंप्लीटली कंप्लीट, सीधी बात। सवाल है कि दो से तीन बजे के बीच समय की सुइयां विपरीत दिशा में होंगी। विपरीत दिशा निकालना आपको। आपने बारह बटे ग्यारह लिया तो कितना बजाएंगे? दो बजाएंगे ना, तो दो बजाएंगे तो आपने दस लिखा, दस। दोनों सुइयों को आपने मिला दिया, चूंकि आप जानते हैं ज्यादा इसमें एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। दोनों सुइयों को आपने मिला दिया, दो बजाएंगे, क्यों बजाएंगे ये बता चुका हूं। और कितने का फर्क ले लेंगे? तीस मिनट का अंतर ले लेंगे और मिनट में मिनट जोड़ा जाएगा। क्योंकि जब आप मिला देते हैं सुइयों को, जब आपने सुइयों को मिला दिया तो 180 डिग्री का अंतर ले लीजिए। तो जाहिर सी बात है जब आप 180 डिग्री का अंतर लेंगे, बारह बटे ग्यारह, चालीस मिनट कितना बजकर? दो बजकर। जब आप इसे सॉल्व करेंगे ये क्या होगा? चार सौ अस्सी बटे ग्यारह मिनट, कितना बजकर? दो बजकर। जब आप इसे सॉल्व करेंगे ग्यारह चौके चौवालीस, चार ग्यारह तिया तैतीस, सात बटे ग्यारह मिनट, कितना बजकर? तो दो बजकर। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर होगा दो बजकर तैतालीस, सात बटे ग्यारह मिनट पर दोनों सुइयां आपस में मिलेंगी। यदि आप देखना चाहें, विकल्प ढूंढना चाहें, तो अब आपके पास है कि दो बजकर चौवालीस मिनट, ये तो नहीं, ये तो नहीं, ये तो नहीं, तो विकल्प ए दिए गए प्रश्न का क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा। आप इस बात को जानते हैं अच्छी तरह से। किसी को कोई दिक्कत, किसी साथी को? इसलिए पागल लड़का, यदि कोई यहां पे कोई लड़का या कोई लड़की कहता है या कहती है कि सर ये कारण बताइए, अरे किसी प्रश्न को उत्तर तो मैं ऐसे दूंगा ही नहीं। हृदय ही गवाही नहीं देगा कि प्रश्न का उत्तर यूं ही लिख दूं और बोलूं याद कर लो, ऐसा तो कभी किया ही नहीं है और ना ही भविष्य में कभी करूंगा। अर्थात सिंपल सी बात है, कोई भी चीजें बताऊंगा तार्किक तौर पे ही तो बताऊंगा, नहीं तो यूं ही निपटा देता कब का क्लॉक। विस्तार से बताया कि आपको समस्या ना हो। एक बार टॉपिक को बढ़े, बात खत्म।
हाँ, और भी ट्रिक है, ऐसा नहीं कि और ट्रिक नहीं है, पर मैं उन पचड़ों में नहीं पड़ता हूं। ये भी है और वो भी है, इन पचड़ों में पड़ने से कहीं अच्छा है स्पष्ट रहे। कोई दिक्कत है? आगे चलते नेक्स्ट अगले बिंदु की बात करिए, प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास करिए। और आप सभी साथी अपने आप को तैयार कर ले पीईटी की परीक्षा के लिए। अतः इसलिए आपके पीईटी की परीक्षा को ध्यान में रख, मतलब ध्यान में रखकर प्रॉपर तरीके से आप जानते हैं, आपको पता होना चाहिए, पीईटी की परीक्षा को ही ध्यान में रखकर आप सभी के लिए अभिमन्यु बैच लाया गया है। अभिमन्यु बैच क्यों? इसके पीछे सिंपल सा कारण है। पहले संजीवनी बैच था, पहले कौन सा बैच था? संजीवनी। संजीवनी अब बैच कंप्लीट होने को है। अभिमन्यु बैच लाने का सिंपल सा प्रयास है, डेट एक्सटेंड हो गया। पहली बात, डेट एक्सटेंड होने से विद्यार्थी के पास समय मिला और जो विद्यार्थी संजीवनी बैच में एडमिशन नहीं ले पाए किसी कारण से और नहीं मालूम हो पाया, आपके पास एक बेहतर बेहतर स्टेप है आगे बढ़ने का, अभिमन्यु बैच। और जाहिर सी बात है, Examपुर ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड करके अभिमन्यु बैच से आप जुड़ सकते हैं। और मैं इसलिए कह रहा हूं कि वाकई बहुत इंपॉर्टेंट है और उत्तर प्रदेश के सभी लड़के लड़कियां पीटी की परीक्षा देंगे, UPSSSC PET की, इसलिए।
ओके, अब आ रही होगी आवाज, अब आ रही होगी आवाज। मैं ये कहना चाहता हूं, सवाल आपसे पूछा तीन से चार बजे के बीच घंटे तथा मिनट की सुइयां कब एक दूसरे के विपरीत होंगी, कब विपरीत होंगी आपसे प्रश्न पूछा। तो बारह बटे ग्यारह में आप क्या करें, बारह बटे ग्यारह में आप तीन बजा दें। तीन का मतलब क्या होता है, तीन का मतलब क्या होता है, आप भी इस बात को जानते हैं। तीन का मतलब होता है पंद्रह, और यहां भी हमने क्या किया, प्लस तीस लिख लिया, पंद्रह प्लस तीस पैंतालीस, बारह बट्टे ग्यारह गुना पैंतालीस करके हमने ये कर दिया, तो उत्तर हमारा आ गया। क्योंकि आप जानते तीन बजाएंगे, मालूम तो होगा ये सारी बातें, क्योंकि आपसे विपरीत पूछा और विपरीत प्रकार के प्रश्नों में आप पारंगत हैं। देखते जाइए, फिर आपसे प्रश्न क्या पूछता है, ध्यानपूर्वक देखते जाइए। सारी बात की व्याख्या की जा चुकी है। बारह घंटे में कितनी बार दोनों सुइयां मिलती हैं, बारह घंटे में दोनों सुइयां मतलब मिनट और घंटे वाली सुइयां कितनी बार समकोण बनाती हैं, बारह घंटे में दोनों सुइयां विपरीत दिशा में कितनी बार होती हैं, और बारह घंटे में दोनों सुइयां एक ही रेखा पर कितनी बार होती हैं। एक दिन में कुल कितनी बार घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के साथ समकोण बनाएगी। प्रॉपर व्याख्या सुन लीजिए, एक दिन की बात है, पहले सुन लीजिए। बारह घंटे में सुन ले, बारह घंटे में, बारह घंटे में मिनट व घंटे वाली सुइयां, मिनट व घंटे वाली सुइयां, घंटे वाली सुइयां, बारह घंटे में मिनट व घंटे वाली सुइयां, समकोण बोला ना सुइयां, बाईस बार समकोण बनाएंगी।
22 बार समकोण बनाएँगी, बना, बनाएँगी। 22 बार समकोण बनाएँगी। अब सवाल ये उठता है कि 12 घंटे मिनट वो घंटे वाली सुइयाँ 22 बार समकोण बनाएँगी, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि सुइयाँ एक घंटा में दो बार समकोण बनाती हैं, दो घंटे में चार बार समकोण बनाती हैं, तीन घंटे में छह बार समकोण बनाती हैं, चार घंटे में आठ बार समकोण बनाती हैं, पाँच घंटे में दस बार समकोण बनाती हैं, छह घंटे में बारह बार समकोण बनाती हैं, तो बारह घंटे में चौबीस बार समकोण बनानी चाहिए, परंतु बारह घंटे में बाईस बार समकोण बना रही हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि सुइयाँ कहीं पर कमी आती होंगी, कहीं पर शॉर्टफॉल आता होगा। आइए इसी को ध्यान में रखकर आपको शॉर्टफॉल भी बता देता हूं, कहां पे सुइयाँ शॉर्टफॉल करती हैं, कहां पे समस्या है ये बारह घंटे में बाईस बार क्यों। याद रखिएगा, इसे दिलो दिमाग में रखिएगा, ध्यान से सीखिएगा। दो से तीन, ध्यान से देखें, दो से तीन, दो से तीन सुइयाँ समकोण जो बनाती हैं, इसे हम डायरेक्ट नब्बे डिग्री लिख दें। दो से तीन में सुइयाँ एक बार समकोण बनाती हैं, ठीक तीन बजे सुइयाँ एक बार समकोण बनाती हैं, फिर तीन से चार, तीन से चार के बीच, तीन से चार के बीच जो सुइयाँ समकोण बनाती हैं वो एक बार बनाती हैं। अर्थात दो से चार कितने घंटे हुए? यदि आप घंटे की बात करना चाहें तो दो से चार, गौर से देखिएगा, दो घंटे की बात करना चाहें तो दो से चार कितने घंटे हुए? दो से चार आपके दो घंटे हो गए। दो घंटे में कितनी बार समकोण बनाती है? दो घंटे में एक, दो, तीन, तीन बार समकोण बनाती है। दो घंटे में कितनी बार समकोण बनानी चाहिए? क्योंकि एक घंटा में एक दो बार बनाती है, दो घंटा में चार बार, तीन घंटे में छह बार, एक घंटा में दो बार, दो घंटे में चार बार, लेकिन यहाँ दो घंटे में तीन बार बना रही है, तो कितने की कमी आई? एक की कमी आई। कितने की कमी आई? एक की कमी आई। तो याद रखिएगा, इसे कहते हैं शॉर्टफॉल, एक की कमी। छोटे छोटे सवाल हैं ये, कोई बहुत टफ सवाल नहीं है, छोटे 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 प्रश्न। कितने की कमी आई? एक की कमी आई। उसी प्रकार से यदि इसके साथ एक और बात जान लीजिए, एक और बात आप जान लीजिए, नब्बे डिग्री में एक बात जान लीजिए बहुत गहराई से, नब्बे डिग्री में आठ से नौ, आठ से नौ के बीच सुइयाँ नब्बे डिग्री कितनी बार? एक बार। ठीक नौ बजे सुइयाँ नब्बे डिग्री कितनी बार? एक बार। नौ से दस के बीच, नौ से दस के बीच सुइयाँ नब्बे डिग्री कितनी बार? तो एक बार। कुल मिला के अगर आप देखेंगे तो आठ से दस में कितने हुए? आठ से दस में आपके पास दो घंटे हुए। आठ से दस में क्या हुए? आठ से दस में आपके पास दो घंटे हुए। दो घंटे में समकोण कितनी बार बनाएँगी? दो घंटे में समकोण तीन बार बनाएँगी। और कितने की कमी आई? यदि आप यहाँ पे देखेंगे तो कितने की कमी आई, इस बात से आप अच्छी तरह से परिचित होंगे, इस बात से बखूबी आप परिचित होंगे। कितने की कमी आई? तो एक की कमी।
कितने की कमी आई? तो एक की कमी। क्लियर है बातें? कितने की कमी आई? एक की कमी। देख लीजिए प्रॉपर तरीके से। तो प्रश्न आपसे पूछा है मूलतः, ये तो कमी की बात हो गई। 12 घंटे में 22 बार, तो ज़ाहिर सी बात है 24 घंटे में 24 घंटे में 12 घंटे में 22 बार, तो 24 घंटे में कितनी बार आप खुद बताइए। 24 घंटे में 44 बार, 44 टाइम्स, 44 बार। और 24 घंटे को ही हम क्या कहते हैं? 24 घंटे को मेरे अजीज एक दिन कहा जाता है। तो एक दिन में कितनी बार? 44 बार, 44 टाइम्स। ध्यान रहे इस बात को, इस पॉइंट को भी खासा ध्यान रखें। नहीं, सात बजे डेली क्लास नहीं हो रही। डेली क्लास का जो समय है वो सुबह आठ बजे का है। ये तो अलग से क्लास, एडिशनल क्लास, अतिरिक्त क्लास आपके लिए लगाई गई है, जो आपके लिए फायदा करे, आपके लिए फायदेमंद हो, और कोई बात नहीं, अलग से अतिरिक्त क्लास है ये। और इस प्रकार की क्लास मैं अतिरिक्त क्लास आपके लिए लाता रहता हूं संडे को इत्यादि को। और ये पिछले संडे को क्लास नहीं हो पाई थी तो इसे कंप्लीट करना था, क्लॉक काफी पेंडिंग में था काफी समय से, तो इसे कंप्लीट करना था। जाहिर सी बात है किसी चीज को शुरू किया तो कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। अभी आप सबको मालूम है कि ये जो संजीवनी बैच यहां पे लिखा है, यही संजीवनी बैच आप सभी विद्यार्थी जानते हैं। ये पहले पीटी के लिए, अभी पीटी संजीवनी बैच कंप्लीट होने को है, तो ये बैच जो है अभिमन्यु बैच आपके समक्ष आ चुका है। कौन सा बैच? अभिमन्यु बैच, जिसकी जानकारी अभी कुछ देर पहले मैंने आपको दी है अभिमन्यु बैच के बारे में। तो अभिमन्यु बैच, और मैं आपसे एक कोट करूंगा, संजीवनी बैच के विद्यार्थी पूछते हैं कि सर अभिमन्यु बैच में हमें भी लेना पड़ेगा क्या? बिल्कुल नहीं। देखिए, हम आपको जानकारी प्रेषित करेंगे, ऐसा नहीं कि ये भी लो वो भी लो, ये ओछी बात है, ये छिछली बात है। अगर आपने संजीवनी बैच में पढ़ा है प्रॉपर तरीके से तल्लीनता के साथ, तो क्यों लेना पड़ेगा अभिमन्यु? बेशक नहीं, बिल्कुल नहीं। इसलिए अभिमन्यु बैच तारीख एक्सटेंड है। आप जानते हैं कि 18 सितंबर को परीक्षा होनी थी पैट की, और पैट की परीक्षा उत्तर प्रदेश के सभी लड़के लड़कियां देंगे, ठीक है, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा, इसीलिए अभिमन्यु बैच को लाया गया। इसलिए कंफ्यूज ना हो, आपके लिए डेडिकेटेड है। Examपुर ऑफिशियल ऐप पर 9 अगस्त से स्टार्ट है। आज भी मेरी क्लास है और लगा प्रॉपर तरीके से टाइम टेबल है। मैंने वाकई मुझे भी लगा कि प्रॉपर तरीके से टाइम टेबल है, लिटरली प्रॉपर तरीके से, कि कब कौन सी क्लास होगी, कौन से टीचर लेंगे, कौन से टॉपिक पढ़ाएंगे, शुरू से लेकर आखिर तक, शुरू कब हुआ और खत्म कब होगा। उत्तर दीजिए, दोपहर एक बजे से पांच बजे के बीच कितनी बार घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के साथ समकोण बनाएंगी? अब यहां पे आपको बताना होगा। सवाल क्या है? दोपहर एक बजे से, दोपहर एक बजे का मतलब होता है पीएम, कितने बजे तक? शाम पांच बजे तक। शाम पांच बजे का मतलब होता है पीएम।
तो 1 पीएम से 4 पीएम कितने घंटे हुए? ज़ाहिर हो जाइए, क्योंकि जो हम बातचीत कर रहे थे उसे आगे हम प्रोसीड करेंगे और मेरे ख्याल से <clears throat> इसकी बातचीत करेंगे। आवाज पहले से बेहतर आ रही होगी। Please tell me all of you those who are watching right now. Buffering की समस्या पहले से बेहतर हुई, बताने का प्रयास करिएगा, चीजें साफ दिख रही हैं। मैं आपसे यही पूछना चाह रहा था कि 5 से लेकर 11 बजे तक, 11 बजे तक कितनी बार घड़ी की सुइयाँ एक दूसरे, एक दूसरे के साथ समकोण बनाएँगी? जाहिर सी बात है, शाम 5 बजे से <clears throat> बात आती है 11 बजे तक। जब शाम 5 बजे से 11 बजे तक की बात आती है तो हम क्या करते हैं, समकोण की बात आएगी तो कितने घंटे समकोण बनाएँगी? जाहिर सी बात है, सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि कितने घंटे का अंतर है। <clears throat> कितने घंटे, इतने घंटे में समकोण कितनी बार बनाएँगी, तो 6 घंटे का अंतर है। तो आप इस बात को तो अच्छी तरह से समकोण का पूछा गया है, क्योंकि समकोण 1 घंटा में 2 बार, 2 घंटे में 4 बार, 3 घंटे में 6 बार, 4 घंटे में 8 बार, 5 घंटे में 10 बार समकोण बनाती हैं, तो 6 घंटे में 12 बार समकोण बनाएँगी। ये बात बहुत स्पष्ट है। अब आपको यह तय करना पड़ेगा कि यहां पर 5 बजे से लेकर 11 बजे रात्रि में तक क्या 2 से 4 या 8 से 10 के बीच का समय शामिल है? अगर 2 से 4 के बीच का समय शामिल है तो 1 की कमी आएँगी, 8 से 10 के बीच का यदि समय शामिल है तो 1 की कमी आएँगी। अगर 2 से 4 और 8 से 10 दोनों के दोनों समय शामिल है तो 1 और 1 2 की कमी आएगी। तो कहने का मतलब 5 बजे से लेकर 11 बजे रात्रि तक अगर आप देखेंगे तो 8 से 10 के बीच का समय शामिल है, तो 1 की कमी आएँगी। माइनस का मतलब होता है कमी, तो 12 माइनस 1 कितना होगा, 11 बार। 12 माइनस 1 कितना होगा, 11 बार। इस बिंदु को देखेंगे तो स्पष्टता से ये बातें आपको समझ में आ जाएँगी। अब ये क्लास प्रॉपर तरीके से आपकी देखिए अचानक जो है, बंद हो गई थी आपकी क्लास, ठीक है। ये क्लास आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ रही होंगी, मुझे लगता है कि आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हो रही होगी। तो प्लीज एक एक बिंदु बताने का प्रयास करिएगा। मैं अगले बिंदु पे चलता हूं, उत्तर दीजिएगा ध्यानपूर्वक। प्रश्न आपसे क्या कहता है, ध्यान से देखिए। प्रश्न आपसे कहता है कि दोपहर 2 बजे, हम्म, दोपहर 2 बजे का मतलब होता है 2 पीएम, क्लियर है। दोपहर 2 बजे से रात 10 बजे तक, दोपहर 2 बजे से रात 10 बजे तक 10 पीएम, दोपहर 2 बजे से रात 10 बजे तक की बात करें, सुइयाँ एक दूसरे के साथ समकोण बनाएँगी। सबसे पहले हमें यह देखना पड़ेगा कि कितने घंटे का फर्क, जाहिर सी बात है 8 घंटे का फर्क।
आपको मैं फिर से बता दूं, दोपहर दो बजे से लेकर दस बजे रात्रि तक की बात है। यदि इस दरमियान दो से चार के बीच का समय शामिल है तो एक की कमी आएंगी। समकोण की बात की जा रही है। यदि इस दरमियान दो से चार के बीच का समय शामिल है तो एक की कमी आएंगी, और आठ से दस के बीच का समय शामिल है तो जाहिर सी बात है एक और की कमी आएंगी। तो कुल मिला के अगर दो से चार और आठ से दस दोनों समय शामिल है तो एक और एक दो की कमी आएंगी टोटल। हम्म? तो पहले हमें क्या करना है, रात दोपहर दो से रात्रि दस कितने घंटे का है, आठ घंटे का है। तो आठ घंटे में सबसे पहले स्पष्ट तौर पे लिख दे, स्पष्टता से लिख दे कि आठ घंटे में समकोण कितनी बार, सोलह बार। अब आप तय करें कि घटेगा या नहीं घटेगा, यह आपको तय करना पड़ेगा। दो बजे दोपहर से लेकर रात्रि दस बजे तक दो से चार के बीच का समय शामिल है, हाँ है समय शामिल, तो एक की कमी आएंगी। दो से चार के बीच का समय शामिल है तो एक की कमी आएंगी। कितने की, एक की कमी आएंगी, एक की कमी आएंगी, माइनस मतलब कमी। और आठ से दस के बीच का समय शामिल है इस दरमियान, हाँ समय शामिल है, तो एक और की कमी आएंगी। तो कुल मिला के एक और एक मिलकर टोटल कमी कितनी होंगी, माइनस दो। तो दो की कमी आएंगी। तो सोलह में अगर हम दो घटा दें, सोलह में यदि दो घटा दें, सोलह माइनस टू कर दें, तो ये कितनी बार, ये चौदह बार। कितनी बार, तो चौदह बार। तो answer of the question is what, दिए गए प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, option D is correct, D will be the answer, चौदह बार। कोई दिक्कत किसी को? आवाज प्रॉपर आ रही है या नहीं? हाँ, अभिमन्यु बैच की क्लास तो चलेंगी, चल तो रही है, मेरी क्लास दस बजे है, क्या नहीं चल रही है? देखिए ये सारी बात मैं बता चुका हूं, आपने क्लॉक का पार्ट वन और पार्ट टू देखा होगा, क्लॉक वन, क्लॉक टू और ये आपका है क्लॉक थ्री। क्या है आपका? क्लॉक वन, क्लॉक टू और ये है आपका क्लॉक थ्री, आपने देखा होगा। आगे चलते नेक्स्ट, प्लीज बताने का प्रयास करिए प्रश्न आपसे क्या कह रहा है। प्रश्न आपसे क्या कह रहा है बताने का प्रयास करिए। प्रश्न आपसे कह रहा है कि समय चार से लेकर पांच तक में घंटे तथा मिनट की सुइयां कब समकोण की स्थिति में होंगी? समकोण की स्थिति में होंगी चार से लेकर पांच तक। समकोण तो सबसे पहली बात है कि बारह, देख लीजिए ध्यान से, बारह बटे ग्यारह, चार पहले बजाएंगे, पहले मिलाना सीखो, मिला लिया, मिलेंगे कितने पर, बीस पे चार का मतलब बीस होता है, बीस में क्या करें, प्लस पंद्रह कर दें, मिनट कितना बचकर, चार बजकर, एक आंसर ये आ जाएगा। फिर बारह बटे ग्यारह, इसे कहते हैं लूज का केस, ये गेन हो गया और इसे कहते हैं लूज का केस। 20 पे मिलेंगी और माइनस पंद्रह कर दिया। मिनट कितना बजकर, चार बजकर, तो बारह बटे ग्यारह गुणा पैंतीस मिनट कितना बजकर, चार बजकर। ये कितना हो गया, चार सौ बीस बटे ग्यारह मिनट कितना बजकर, चार बजकर। और इसे हम क्या कह सकते हैं, इसे हम कह सकते हैं अड़तीस दो बटे ग्यारह मिनट कितना बजकर, चार बजकर। एक बार फिर से लिख देता हूं, अड़तीस दो बटे ग्यारह मिनट। एक आंसर ये हो गया। अब मिलान करें कि कौन सा आंसर यहां पर है। अगर दोनों है तो दोनों आप उत्तर देंगे, यदि एक है तो एक आप उत्तर देंगे। सिंपल सी बात है। बारह बटे ग्यारह गुना पांच हो जाएगा साठ बटे ग्यारह मिनट, चार बजकर। जब आप इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में, मिश्रित भिन्न में बनाएंगे तो ये हो जाएगा पांच से पांच बटे ग्यारह मिनट, कितना बजकर, चार बजकर। तो दो आंसर होंगे, चार बजकर पांच से पांच बटे ग्यारह मिनट और एक आंसर होगा चार बजकर अड़तीस दो बटे ग्यारह मिनट। ये दोनों आंसर होंगे। तो विकल्प के अनुसार चुनाव करें, क्या दोनों उत्तर ए और बी दोनों है तो विकल्प होगा D is correct, D will be the answer. प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प D is correct, D will be the answer. किसी प्रकार की कोई दिक्कत? ध्यानपूर्वक देखें और प्रश्नों का उत्तर समझने का प्रयास करें। आज अभिमन्यु बैच की क्लास चल रही है दोस्त। अभिमन्यु बैच की क्लास का समय आपको पता है, आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, दस बजे मेरी क्लास होती है। प्रॉपर तरीके से कौन सा टॉपिक होगा ये भी आपको पता होगा कि रैंकिंग के तीसरे हिस्से को करवाऊंगा आज मैं, जिसमें स्लो एंड फास्ट, जिसमें बिटवीन बीच वे निकालने की बात, मिनिमम और मैक्सिमम की बात आपसे करूंगा, है या नहीं? मिनिमम और मैक्सिमम की बात आपसे करूंगा, बिटवीन की बात आपसे करूंगा, यही ना। ध्यानपूर्वक देखिएगा, कोई दिक्कत किसी साथी को जरा भी तो बताने का प्रयास करिएगा। आगे चलते नेक्स्ट अगले बिंदु की बात करते हैं। प्रश्न का उत्तर दीजिए। प्रश्न आपसे पूछा साढ़े पांच और छह के बीच किस समय घड़ी की सुइयां समकोण बनाएंगी? किस समय? प्रश्न आपसे पूछता है किस समय समकोण बनाएंगी घड़ी की सुइयां? साढ़े पांच, देखिए बारह बटे ग्यारह। जब भी आपसे साढ़े पांच और छह पूछे, साढ़े पांच और छह पूछे तो आप बजाएंगे पांच ही। जब आप पांच बजाएंगे तो क्या होगा? पच्चीस होगा। समकोण की बात आपसे कर रहा है तो समकोण की बात आपसे कर रहा है तो क्या होगा? प्लस पंद्रह।
प्लस कितना पंद्रह मिनट, कितना बचकर? पांच बजकर। जाहिर सी बात है यदि आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये बारह बटे ग्यारह गुणा कितना होगा चालीस मिनट, कितना बचकर पांच बजकर। जब आप इसे सॉल्व करेंगे बारह गुना चार कितना होगा चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी बटे ग्यारह मिनट। जाहिर सी बात है कितना बचकर पांच मिनट। इसे सॉल्व करेंगे ग्यारह चौके चौवालीस, चार बचा तैतालीस, सात बटे ग्यारह मिनट, तैतालीस सात बटे ग्यारह मिनट कितना बचकर पांच बजकर। ये आपका उत्तर आ जाता है कब? जब सुइयां साढ़े पांच और छह के बीच का वक्त है। बिल्कुल ये जो वक्त है वो साढ़े पांच और छह के बीच का वक्त है। अब मुझे बता दीजिए इसका उत्तर क्या होगा, क्योंकि ये तो होगा नहीं, ये भी होगा नहीं। अब पांच तैतालीस और पांच चौवालीस आपके पास है, इन दोनों में सबसे बेहतर विकल्प कौन होगा ये बताने का प्रयास करें। मेरे दोस्त मेरे साथी जल्दी से रिप्लाई करिए, कौन सा होगा, पांच तैतालीस या पांच चौवालीस। अगर आप तैतालीस सात बटे ग्यारह को मिक्स करते हैं, तैतालीस मिनट हो गया, सात बटे ग्यारह को सेकेंड में चेंज करते हैं तो गुना साठ करेंगे, गुना साठ करेंगे तो कितना हो जाएगा, छह सते कितना बयालीस, और उसे फिर बयालीस को भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, लगभग अड़तीस से ज्यादा। तो पांच चौवालीस के तरफ ज्यादा ये पक्ष करेगा, तो पांच बजकर चौवालीस मिनट। इन दोनों में बहुत बारीक अंतर है, तो पांच चौवालीस आपका स्पष्ट, क्योंकि यदि आप सैतालीस ले लिया, तैतालीस मिनट ले लिया, ये इसका झुकाव पांच बजकर चौवालीस मिनट की तरफ ज्यादा हो, तो इसलिए आपका विकल्प डी उत्तर हो जाएगा। देखिए मित्र, ये अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो जाहिर सी बात है ये समस्या आपकी नहीं है, ये समस्या ऐसी समस्या है कि ये क्लास जो है, मैं आपको एक बार सूचित कर दूं, ये क्लास का क्लॉक का पार्ट वन और पार्ट टू मैंने कराया था, याद होगा संडे की क्लास में याद होगा। ये पेंडिंग थी और मैं आपको वचन दिया था कि जो भी टॉपिक मैंने वचन दिया हूं आपको, और पुनः इसी वचन को दोहराता हूं और हर एक वचन को निभाऊंगा, ये मैंने वचन दिया था आपको। वचन ये था कि जो भी वचन दूंगा उसे निभाऊंगा। तो क्लॉक कंप्लीट करने का वचन दिया था तो क्लॉक कंप्लीट करूंगा। कोई भी टॉपिक का यदि आपको वचन दे दिया है तो कंप्लीट करूंगा, चाहे स्टूडेंट दो ही क्यों ना आए, पांच ही क्यों ना आए, चाहे स्टूडेंट को यह लगे कि सर ये क्या हो रहा है, क्योंकि स्टूडेंट क्या है, स्टूडेंट क्या है आपको मैं बता दूं, नियमित और निरंतर नहीं है अधिकांश विद्यार्थी। ये संख्या तो मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकता हूं, आंकड़े तो नहीं है मेरे पास, लेकिन अधिकांश विद्यार्थी नियमित और निरंतर नहीं है। अगर जो नियमित और निरंतर होगा, <coughs> क्लॉक पार्ट वन सत्रह जुलाई और क्लॉक पार्ट टू चौबीस जुलाई को कराया हूं, तो वो बता सकता था ये पच्चीस में पंद्रह कैसे आया, वो सब जानता है, क्योंकि मैं ऐसे थोड़ी लिख सकता हूं पच्चीस प्लस पंद्रह, क्योंकि ये सारी बात पहले बचा बता चुका हूं। पंद्रह क्यों आया, पंद्रह मतलब नब्बे डिग्री, डिग्री होता है, क्योंकि एक पंद्रह मिनट मतलब नब्बे डिग्री होता है, क्योंकि एक मिनट का मतलब छह डिग्री होता है। ये सारी बात बता चुका हूं।
एक मिनट का मतलब छह डिग्री होता है तो पंद्रह मिनट का मतलब नब्बे डिग्री होता है, ये सारी जानकारी दे चुका हूँ। मैं बेवजह क्यों बोलूँगा, मैं बेवजह यूँ क्यों लिखूँगा यहाँ पर, ऐसा मैं कैसे कर सकता हूँ बताइए मेरे दोस्त, कुछ ऐसे कैसे कर सकता हूँ बताएँ। रिता, रितांशु यादव, अगर आप कह रहे हैं पुराना क्लास समझा दो तो पुराना क्लास ही फिर हो जाएगा रिपीट ना दोस्त, क्योंकि पुराने क्लास में बहुत कुछ बता चुका हूँ, लिटरली बहुत कुछ बता चुका हूँ। आइए, ये बात स्पष्ट, यहाँ तक कोई दिक्कत है किसी साथी को तो बताने का प्रयास करिए। नेक्स्ट अगले बिंदु पे चलते हैं, प्रश्न का उत्तर दीजिएगा। अब यहाँ से मैं आपको इंटरवल समय बताऊँगा, आइए इंटरवल टाइम समझने का प्रयास करते हैं। लिखिए मित्र, आपको यहाँ से बातें समझ में आ सकती हैं और आ जाएँगी, थोड़ा सा यदि आप फोकस करेंगे। समयांतराल की बात लिखें, लिखें समयांतराल। आज जो बताऊँगा आपको बताऊँगा समयांतराल टाइम इंटरवल, और इस पे आधारित प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जाते हैं, परीक्षा कोई भी हो। मुझे बस इतना बता दीजिए, इतना बता दीजिए कि सुइयाँ 12 बजे दोनों सुइयाँ आपस में मिलेंगी, 12 बजे दोनों सुइयाँ आपस में मिलेंगी। ये वक्त आप परिचित हैं, इस वक्त से आप परिचित हैं, ये वक्त कितना है, 12 बजे का वक्त है। क्या सुइयाँ 12 बजे दोनों सुइयाँ आपस में मिलेंगी? बस इतना बता दीजिए। यदि दोनों सुइयाँ 12 बजे आपस में मिलेंगी तो मुझे साथ ही साथ ये भी बता दीजिए, साथ ही साथ मुझे साथ ही साथ ये भी बता दीजिए, साथ ही साथ मुझे ये भी बता दीजिए, साथ ही साथ मुझे ये भी बता दीजिए, क्या सुइयाँ जब 12 बजे मिलेंगी तो क्या सुइयाँ 1 बजे दोनों आपस में मिलेंगी? बस इतना बता दीजिए। 12 बजे तो दुनिया जानती है कि आपस में मिलती हैं दोनों, दुनिया जानती है कि 12 बजे दोनों सुइयाँ आपस में मिलती हैं, अब दुनिया जानती है, तो मुझे बस इतना बता दीजिए, क्या 60 मिनट के बाद दोनों सुइयाँ, क्या 60 मिनट के बाद दोनों सुइयाँ, क्या 60 मिनट के बाद दोनों सुइयाँ आपस में मिलेंगी? बस इतना बता दीजिए, हाँ या ना। 12 बजे सुइयाँ मिलती हैं, मिलने का मतलब दोनों ठीक एक दूसरे के ऊपर हो। क्या सुइयाँ 1 बजे ठीक एक दूसरे के ऊपर है? आपका जवाब होगा कि सर नहीं, 1 बजे दोनों सुइयाँ एक दूसरे के ऊपर नहीं है। हम्म? नहीं है ना। जब सुइयाँ एक मतलब 1 बजे एक दूसरे के ऊपर नहीं है तो मुझे इतना बता दीजिए, जब 12 बजे मिली इसका मतलब है अगले मिलने का जो अंतराल समय है, समय अंतराल है, समय का अंतर है, समय का डिफरेंस है, 12 बजे तो मिलती है, फिर अगली बार फिर अगली बार जो मिलेंगे 12 बजे तो मिलती है, फिर ठीक अगली बार जो मिलेंगी 12 बजे तो मिलती है, फिर ठीक अगली बार जो मिलेंगी कितने मिनट के बाद मिलेंगी? क्या 60 मिनट के बाद मिलेंगी? 12 बजे तो मिलती है, फिर ठीक शब्द पे ध्यान दीजिए, फिर ठीक अगली बार मतलब कौन, मिनट और घंटे वाली सुइयां 12 बजे मिलती है, फिर ठीक अगली बार कितने मिनट पर दोनों मिलेंगी? इसका मतलब यह हुआ 60 मिनट पर तो दोनों नहीं मिलेंगी। ये बात तय हो गया कि 60 मिनट पर दोनों तो नहीं मिलेंगे, ये तय हो चुका है। तो कितने मिनट के अंतराल पर दोनों मिलेंगी? 60 मिनट के अंतराल पर दोनों तो नहीं मिलेंगी, तो कितने मिनट के अंतराल पर मिलेंगी? ध्यानपूर्वक बताने का प्रयास करें, कितने मिनट के अंतराल पे मिलेंगी? राज उपाध्याय, आनंद ओझा कहते हैं 65 मिनट के अंतराल पे। मुझे एग्जैक्ट बता दीजिए, एग्जैक्ट। ये क्लॉक है, इसमें सेकंड का मोल होता है, आप 65 मिनट लिखकर भाग नहीं सकते हैं। 65 मिनट लिखकर आपको एग्जैक्ट बताना पड़ेगा कितने मिनट पर मिलेंगी। क्योंकि 12 बजे मिलती है तो अगली बार कब मिलती है, ठीक अगली बार कब मिलती है, बस इतना बता दीजिए। 12 बजे तो मिलती है, फिर अगली बार कितने बजे? देखिए अगली बार तो आप जानते 12 से 1 के बीच में तो नहीं मिलती है, 1 बजे भी नहीं मिलती है। हम्म? सुनिएगा, तवज्जो दे, 12 से 1 बजे तो नहीं मिलती है, 1 बजे भी नहीं मिलती है, 12 से 1 के बीच भी नहीं मिलती है, 1 बजे भर नहीं मिलती है। इसका मतलब अगली बार जो सुइयां मिलेंगी 12 बजे के बाद जो मिलेंगी 1 से 2 के बीच मिलेंगी। क्योंकि आप जानते हैं कि सुइयां 1 से 2 के बीच मिलती हैं कब, आप जानते हैं ना, 1 और 2 के बीच सुइयां कब मिलती हैं, आप जानते हैं ना। क्या इस बात को आप जानते हैं 1 और 2 के बीच सुइयां कब मिलती हैं? इसमें कोई नाकर नुकुर ना करें। 1 से 2 के बीच सुइयां कब मिलती हैं आप जानते हैं ना, 1 से 2 के बीच सुइयां कब मिलती हैं आप जानते हैं ना, आप जानते हैं ना। बारह बटे ग्यारह गुणा कितना कर लें, आप जानते हैं ना इस बात को, 1 से 2 के बीच बारह बटे ग्यारह, एक बजाएंगे ना तो गुणा 5, गुणा कितना 5, इसे सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा साठ बटे ग्यारह मिनट, यही ना। कितना बचकर, तो जाहिर सी बात एक बजकर, कितना बजकर, तो एक बजकर होगा या नहीं, बिल्कुल होगा। तो इसे देखेंगे, इसे यहाँ पे लिखना चाहे तो क्या लिख सकते हैं, आप साफ तौर पे लिख सकते हैं एक बजकर पांच से पांच बटे ग्यारह मिनट पर दोनों सुइयां मिलेंगी। कब, 1 और 2 के बीच। अब देखिए मिली है 12 बजे और फिर कब मिलेंगी, मिली है 12 बजे फिर कब मिलेंगी, गौर से देखिएगा, मिली है 12 बजे दोनों सुइयां मिली हैं बारह बजे, उसके बाद दोनों सुइयां कब मिलती हैं? जाहिर है दोनों सुइयां कब मिलेंगी? इसका मतलब है जो अंतराल समय हमारा है वो अंतराल समय क्या हो जाएगा? अंतराल समय क्या हो जाएगा? अंतराल समय हमारा जो हो जाएगा, लिख देता हूं एक बार, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट, ये हमारा अंतराल समय हो जाएगा कि दोनों सुइयां एग्जैक्ट समय अंतराल याद रखिए। डायरेक्ट कभी-कभी समय अंतराल पे प्रश्न पूछा जाता है, कितने मिनट के अंतराल पर, सोचिए ना, बारह से एक कितना हो गया साठ मिनट, और इधर हो गया पांच से पांच बटे ग्यारह मिनट हो गया ना, बारह से एक साठ मिनट, पांच से साठ और पांच से पांच बटे ग्यारह कितना हो गया पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट पर दोनों सुइयां आपस में मिलती हैं। कोई दिक्कत किसी साथी को? क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं। इसीलिए मैं इस बात को रिपीट करता हूं क्योंकि बहुत ही अहम बात है, बहुत ही अहम बात है। ठीक है, आगे चलूं। इस पे आधारित प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, आइए बातचीत करते हैं। इस पे आधारित प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, आपके समक्ष पह-, पहला प्रश्न, गौर से देखिएगा, उत्तर देने का प्रयास करिए। यदि एक घड़ी की दोनों सुइयां हर 24 मिनट पर संपाती होती हैं तो यह घड़ी एक दिन में कितने समय की बढ़त लेती है? प्रश्न आपसे पूछता है कि एक दिन में कितने समय की बढ़त लेती है, लेकिन यहां पर सुइयां कितने मिनट के अंतराल पर संपाती, संपाती का मतलब होता है मिलना, एक दूसरे से मिलना उसे संपाती कहते हैं। कितने मिनट पर संपाती होती है? चौसठ मिनट पर संपाती होती है। तो प्रश्न पूछता यह घड़ी एक दिन में कितने समय की बढ़त लेती है? प्लीज बताने का प्रयास करिएगा। क्लास डेली चलती है, सुबह आठ बजे रोज चलती है, कमाल की बात है। ये तो क्लॉक आपका पेंडिंग में था काफी समय से, ये करवाने वाला था, ये पेंडिंग में था क्लॉक वाला हिस्सा, क्योंकि इसके दो क्लॉक की दो क्लास हो चुकी है। अब देखिए चौसठ मिनट, देखिए यहां पे गलत लिखा, ये समय अंतराल क्या है? ये जो समय अंतराल लिखा ये गलत समय अंतराल है, समय अंतराल गलत है। सही समय अंतराल क्या है? सही समय अंतराल हमारा यही है, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट के अंतराल पे मिलती है। सोचिएगा जरा, समय अंतराल का मतलब ये होता है अगर सुइयां बारह बजे मिली है तो अगली बार इतने समय के बाद मिलेंगी। अगर ये एक और दो के बीच मिली है, एक बजकर पांच से पांच बटे ग्यारह मिनट पर मिली है, एक बजकर पांच से पांच बटे ग्यारह मिनट पर मिली है, मेरी बात समझ रहे हैं, एक बजकर पांच से पांच बटे ग्यारह मिनट पर मिली है, तो अगली बार, अगली बार कब मिलेंगी? दो से तीन के बीच मिलेंगी। दो से तीन के बीच जो मिलेंगी वो मतलब इतना, अगर मैं पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट यदि मैं पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट, यदि मैं एक बजकर पांच से पांच बटे ग्यारह में इतना मिनट में मैं जोड़ दूं तो हमारा जो अगला मिलने का समय होगा वो हो जाएगा, सोचिए ना, एक है ना, यहाँ पे आप जोड़ दीजिए इसको, क्या हो जाएगा, पैंसठ और पांच कितना, सत्तर, एक है ना, पैंसठ और पांच कितना हो जाएगा, पैंसठ और पांच सत्तर, सत्तर और पांच पांच दस, सत्तर से दस बटे ग्यारह मिनट। तो एक बजकर सत्तर से दस बटे ग्यारह मिनट को क्या बोलेंगे, जाहिर सी बात है दो बजकर दस से दस बटे ग्यारह मिनट, दो बजकर दस से दस बटे ग्यारह मिनट, यही तो बोलेंगे, दो बजकर दस से दस बटे ग्यारह मिनट, यही तो बोलेंगे, यही आप बोलेंगे। अब सोचिए दो और तीन के बीच का ये मिलने का समय है, इसीलिए दो और तीन के बीच का ये मिलने का समय, तो आप यही समयांतराल याद रखिएगा। मेरी बात समझ रहे हैं? चलिए अब यहां पे बात देखिए, इसे शॉर्ट में कैसे बनाएं, पहले आप सीख लीजिए। सही समय अंतराल हमारा क्या है, सही समय अंतराल एक बार विस्तार से बता देता हूं। सही समय अंतराल क्या है, सही समय अंतराल हमारा है पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट। और गलत समय अंतराल क्या है, गलत समय अंतराल ये है नहीं, हालांकि प्रश्न में लिखा गया है, प्रश्न में दिया गया, ऐसा होता नहीं है। चौसठ मिनट बोला, ये प्रश्न में गलत लिखा होगा, तभी तो प्रश्न कहता है कि बढ़त लेती है यह घड़ी एक दिन में कितने समय बढ़त लेती है, तभी तो ये बोला जाता है एक दिन में कितने समय बढ़त लेती है, तभी तो ये बातें कही जाती है। इसका मतलब है दोनों के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट और माइनस चौसठ, दोनों के बीच का अंतर की बात करें तो कितने मिनट का अंतर होगा, दोनों के बीच का अंतर आप निकाल लेंगे तो आपको मिलेगा एक से पांच बटे ग्यारह मिनट, है ना, एक से पांच बटे ग्यारह मिनट। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सोलह बटे ग्यारह मिनट। कितना हो जाएगा, सोलह बटे ग्यारह मिनट। कितना हो जाएगा, सोलह बटे ग्यारह मिनट। सोलह बटे कितना, सोलह बटे ग्यारह मिनट। अब समझिए, गणित समझने का प्रयास करें। इसका मतलब चौसठ मिनट पर कितना बढ़ाना पड़ेगा, तो जो हमारा पता सोलह बटे ग्यारह मिनट की का बढ़त लेना पड़ेगा। मेरी बात समझ रहे हैं? ये मैं एक बार प्रॉपर तरीके से आपको बता देता हूं, प्रॉपर तरीके से। ये पेंडिंग में था, चौसठ मिनट पर सोलह बटे ग्यारह मिनट का बढ़त लेना पड़ेगा। तो एक मिनट पर ध्यानपूर्वक देखिए, तो एक मिनट पर, एक मिनट पर यह हो जाएगा कितना, सोलह बटे ग्यारह गुणा एक बटा चौसठ।
क्लियर? देखते जाइएगा। इसका मतलब हम एक मिनट को चेंज कर सकते हैं घंटे में, बिल्कुल एक मिनट को आप कह सकते हैं एक बटा साठ घंटे। एक बटा साठ घंटे में कितना हो जाएगा? तो ज़ाहिर सी बात है सोलह बटे ग्यारह कितना हो जाएगा? सोलह बटे ग्यारह गुणा एक बटा चौसठ मिनट। इसका मतलब एक घंटा में कितना? एक घंटा में हो जाएगा सोलह बटे ग्यारह गुना एक बटा चौसठ और गुना साठ। हो गया, हो गया, हो गया। तो एक घंटा में आपने इतना मिनट कर दिया। ये मिनट में है, याद रखिएगा। तो प्रश्न आपसे पूछने वाला प्रश्न आपसे पूछता है, क्या पूछता है प्रश्न आपसे? प्रश्न आपसे पूछता है कि 24 घंटे में कितना, एक दिन है ना, एक दिन का मतलब है 24 घंटे में कितना। तो 24 घंटे में आप क्या कर देंगे? 24 घंटे में आप क्या कर देंगे? आप इस बात से अच्छी तरह से परिचित हैं कि 24 घंटे में आप क्या कर देंगे। देख लीजिए स्पष्टता से, 24 घंटे में आप क्या, एक घंटे में इतना तो 24 घंटे में कितना, सोलह बटे ग्यारह गुणा एक बटे चौसठ और गुणा साठ और गुणा कितना, चौबीस कर दिया। ये जो भी आया वो मिनट में आया, जो भी आया वो मिनट में आया। तो ज़ाहिर सी बात है इसे कितने से भाग करेंगे? यदि आप 60 से भाग करेंगे तो ये घंटे में, चूँकि आंसर मिनट में या घंटे में, आंसर मिनट में है तो इसको मिनट में ही रहने दीजिए। इसे सॉल्व कर लीजिए। इसे सॉल्व करने के बाद कितना आएगा? इसे सॉल्व कर लेंगे तो कितना आएगा? इसे सॉल्व कर लीजिए कितना आएगा। और जब भी आपको शॉर्ट में निकालना है, इसका शॉर्ट आपको अभी तुरंत बता देता हूं, सोलह चौके चौसठ और पंद्रह गुना चार साठ है ना, पंद्रह गुना चौबीस कितना हो जाएगा? पंद्रह गुना पंद्रह गुना चौबीस, पंद्रह गुना चौबीस बटे ग्यारह मिनट है। पंद्रह गुना चौबीस बटे ग्यारह मिनट हो जाता है तीन सौ साठ बटे ग्यारह मिनट। इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाता है बत्तीस आठ बटे ग्यारह मिनट। बत्तीस आठ बटे ग्यारह मिनट का मतलब विकल्प के अनुसार चले तो बत्तीस इसका उत्तर हो जाएगा, बत्तीस मिनट। ठीक है, क्या हो जाएगा? बत्तीस मिनट। क्योंकि बत्तीस आठ बटे ग्यारह आपको बत्तीस ही देना पड़ेगा, क्योंकि चौंतीस एग्जैक्टली आप दे नहीं सकते। मेरी बात समझ रहे हैं? तो इसे सॉल्व करने के बाद आपका यही आएगा। हो सकता है किसी साथी को आपको दिक्कत हो रही होगी, मुझे मालूम है क्योंकि ये क्लास आज की नहीं है। अब मैं इस पे आधारित बता देता हूं इसका शॉर्ट तरीका क्या होता है। जब भी आपको ऐसे प्रश्न बनाना होगा, इसका शॉर्ट तरीका होता है सही समय अंतराल शॉर्ट। इसका शॉर्ट तरीका होता है, शॉर्ट मेथड होता है, इसका शॉर्ट मेथड होता है सही समय अंतराल और गलत समयांतराल के बीच का अंतर, सही समयांतराल और गलत समयांतराल के बीच का अंतर, शॉर्ट मेथड सीख लीजिए। इनटू एक बटा, ये इनटू है, इनटू ये इनटू है, इनटू इनटू एक बटा एक बटा गलत समयांतराल, गलत समयांतराल गुना साठ, इसको आप कहें तो मैं ऐसे लिख दूं, गलत समयांतराल गुणा साठ गुणा चौबीस। ये मैं एक दिन की बात कर रहा हूं इसलिए चौबीस किया, अगर चौबीस घंटे इसलिए किया क्योंकि एक दिन की बात है। अगर कोई तेरह घंटे करता है तो गुणा तेरह करेंगे, कोई सोलह घंटे करता है, और जो भी आंसर इसमें आपका आएगा, याद रखिएगा, जो भी आप आंसर निकालेंगे वो मिनट में आएगा। किसमें आएगा? मिनट में आएगा। हाँ, फिर आपको यदि घंटे में चेंज करना है, ये जो आपने साठ गुना चौबीस किया है, ये जो आपने गुना साठ और गुना चौबीस किया है, ये चौबीस घंटे मतलब एक दिन की बात है, और ये एम का मतलब है मिनट, मिनट में निकाला, जो भी आंसर होगा मिनट में, बस यही फॉर्मूला है। आप इस प्रकार के सवाल को इस फॉर्मूला से बना सकते हैं। ये विधि तो बता रहा हूं, आइए इस विधि से सॉल्व करते हैं। अगर ये मिनट में है, यदि आपको निकालना हो घंटे में तो इसको किससे भाग कर दें। यदि आपको घंटे में निकालना हो, आपको आप जानते हैं कि मिनट को घंटे में चेंज करने के लिए साठ से भाग कर सकते हैं। तो अगर आपको मिनट को, ये चूंकि मिनट में निकाला आपने, पूरा का पूरा मिनट में निकला, यदि आपको घंटे में निकालना है तो साठ से आप भाग कर देंगे। वो डिपेंड करता है विकल्प किसमें है। आइए इस समय को याद रखिएगा, दोनों का अंतर एक बटा गलत समय अंतराल गुना साठ गुना चौबीस। जैसे आपके सामने सवाल अभी जो हमने सॉल्व किया, ये क्या है? सही समय अंतराल और गलत समय अंतराल के बीच का अंतर कितना हुआ? सोलह बटे ग्यारह। सोलह बटे ग्यारह में कितने से गुना किया आपने? एक बटा गलत समय अंतराल, एक बटा गलत समय अंतराल कितना हो गया? एक बटा गलत समय अंतराल चौसठ हो गया, गुना साठ और गुना चौबीस, एक दिन की बात की गई है और आपने जो समय निकाला वो मिनट में निकला। इसी को तो आपने अभी सॉल्व किया।
सही समय अंतराल माइनस गलत समय अंतराल, दोनों के बीच का अंतर कितना हुआ? सोलह बटे ग्यारह। आपने यहाँ लिखा सोलह बटे ग्यारह। फिर देखिए, फिर आपने यहाँ पे क्या लिखा? एक बटा चौसठ, एक बटा चौसठ, एक बटा चौसठ, चौसठ क्या है आपका गलत समय अंतराल, गुना साठ, यहाँ पे लिखा आपने गुना साठ और गुना चौबीस। साठ और चौबीस को इसलिए गुना किया क्योंकि ये घंटे और फिर ये एक दिन में चेंज हो गया। फिर आपने इसे सॉल्व किया सोलह चौके चौसठ और ये पंद्रह गुना चार साठ, चौबीस गुना पांच पंद्रह कितना तीन सौ साठ, तीन सौ साठ बटे ग्यारह क्या है मिनट। जब आप इसने सॉल्व किया तो ये हो गया बत्तीस आठ बटे ग्यारह मिनट की बढ़त बनाती है। याद रखिएगा ऐसे प्रश्न को करने पे, ठीक है। इसलिए ध्यानपूर्वक देखिए। अगर आपको लगता है, मुझे मालूम है कि आप में से साथी क्लॉक पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखे होंगे, उनको ये बात अचरज लग रही होगी कि सर क्या बोल रहे हैं, ये बात मालूम है, आप यही कहेंगे कि सर क्या बोल रहे हैं, मुझे पता है। और अभिमन्यु बैच से आपको हालाँकि वाकिफ करवाऊँगा अभी थोड़ी देर में आपको परिचय। UPSSSC PET की क्लास अभी दस बजे होगी, REASONING की उसमें रैंकिंग का तीसरा हिस्सा होगा। प्रॉपर तरीके से आपके लिए लेसन प्लान है कि कौन से शिक्षक कौन से विषय और कौन से दिन कौन से टॉपिक पढ़ाएँगे। और नौ अगस्त से क्लास शुरू हुई है और ये कब तक चलेगी ये भी पूरी तरह से व्याख्या है। लेसन प्लान आपको अपलोड कर दिया गया है Examपुर ऑफिशियल एप्लीकेशन पर। यहां UPSSSC PET की अभिमन्यु बैच आप जानते हैं अठारह सितंबर से तारीख एक्सटेंड हो गई, उसी को ध्यान में रखते हुए खासकर ये डेडिकेटेड बैच आपके लिए। और हिंदुस्तान के जो सबसे बड़े सूबे की बात करें उत्तर प्रदेश, वहाँ के सभी विद्यार्थी पैट की परीक्षा देंगे। हुँ? बाकी परिचय आपको मालूम है, फीचर्स वगैरह ये सब बातें आप जानते हैं, आपको क्या बताऊँ, आपको बताना मतलब सूर्य को दिया दिखाने के बराबर जैसा हो जाता है, क्योंकि इन सब चीजों से आप परिचित हैं। खैर, इस प्रश्न का भी उत्तर दे। प्रश्न यहाँ पे क्या कह रहा है, यदि एक घड़ी में मिनट की सुई घंटे पैंसठ मिनट के बोल रहा है, सही समय अंतराल क्या है? सही समय अंतराल है पैंसठ से पांच बटे ग्यारह। ये कहता है पैंसठ मिनट में ही पार कर लेती है, मतलब पैंसठ मिनट पे ही मिल जाती है, तो एक दिन में कितना धीमी या गति होगी, याद रखिएगा। पैंसठ मिनट है ना, तो सही समय अंतराल क्या है? सही समय अंतराल होता है पैंसठ बटा पांच, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह, यही तो निकाला है ना आपने, सही समय अंतराल यही है। और ये बता चुका हूँ। तो घड़ी को तेज करना पड़ेगा, पहले दोनों के बीच का अंतर ले लें, किसके किसके बीच का अंतर? जाहिर सी बात है सही समय अंतराल हमारा क्या है, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट। गलत समय अंतराल प्रश्न में दिया गया पैंसठ मिनट, दोनों का आप निकालेंगे तो उत्तर आएगा छह बटे ग्यारह मिनट। आप निकाल सकते हैं। अगर आप कहेंगे सर कैसे, तो मैं बच्चों जैसे आपको समझा दूँगा। सात सौ बीस बटे ग्यारह मिनट माइनस कितना, पैंसठ मिनट। एलसीएम ले लेंगे, कितने का ग्यारह, यहाँ पे एक लिख देंगे तो ये 720 माइनस पैंसठ गुना ग्यारह कितना हो जाएगा, आप देख लीजिए कितना हो जाएगा, पैंसठ गुना ग्यारह कितना हो जाएगा, आप देख लीजिए, बताने का प्रयास करिएगा। ये क्लियर है, ग्यारह गुना पैंसठ आपने कर दिया और पाँच सात सौ बीस बटे ग्यारह, तो पैंसठ गुना पैंसठ मिनट ही है ना, तो नॉर्मली मुझे लगता है ये तो सिंपल है, मुझे छः बटे ग्यारह नहीं, सिंपल ये सात सौ पंद्रह हो जाएगा। तो ये नॉर्मली कितना हो जाएगा, पाँच बटे ग्यारह मिनट हो, इसमें ज़्यादा छः बटे नहीं पाँच, वो छियासठ में होता है, ठीक ठीक ठीक, ग्यारह छः छियासठ। अब देखिए इसमें क्या करेंगे आप, आपने अंतर निकाल लिया, अंतर कितना आया, अंतर जो आया गलत समय और सही समय अंतराल का जो अंतर आया वो पाँच बटे ग्यारह का आया। गुणा कितना कर दे, गलत समय अंतराल को नीचे रख दे, एक गुना पैंसठ, गुणा कितना कर दे, गुणा साठ, एक दिन की बात की गई है, गुना चौबीस। और मैंने आपसे कहा था इसमें जो भी प्रश्न का उत्तर आता है वो किसमें आता है, मिनट में, कहा था आपको। और आपको उत्तर किसमें दिया गया, देखिए घंटे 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 घंटे, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसमें साठ से भाग करना पड़ेगा। कितने से भाग, साठ से भाग करना पड़ेगा, तो ये घंटे में चेंज हो जाएगा। ये उत्तर हो गया आपका आंसर। इस प्रकार से आप बनाते हैं, पहले समय अंतराल को समझे। आज एक्चुअली क्लास के शुरुआती में तकरीबन आधा घंटा तक बफरिंग ही होता रहा, एक समस्या तो वो हो गई, ठीक है, टेक्निकल इशू के कारण आपकी क्लास बफरिंग होने लगी, ठीक है, लेकिन आप समझने का प्रयास करेंगे तो इन बातों को आप समझ पाएंगे। तो फिर आप जीरो इन दोनों को काट देंगे तो सॉल्व करेंगे तो फिर आपका आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो इसे कट जाएगा पाँच, ये पाँच बटे ग्यारह गुना कितना हो जाएगा, एक बटा पैंसठ गुना कितना चौबीस। ये घंटे में आपका चेंज हो गया, किसमें चेंज हो गया, घंटे में। आप सॉल्व कर लीजिए, इसे आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं, है या नहीं। इसे पांच से काट सकते हैं ना, ये कट जाएगा पांच तेरह पचे पैंसठ, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका चौबीस बटा एक सौ तैतालीस घंटे। क्या धीमी या तेज, जाहिर सी बात है आपको तेज करना पड़ेगा क्योंकि कम है, पैंसठ क्या है, कम है, तो तेज करना पड़ेगा। किसी में है क्या, चौबीस बटा एक सौ तैतालीस घंटे तेज करना पड़ेगा। <coughs> बहुत बढ़िया। रजत कुमार उपाध्याय, किसका लेवल बढ़ाए मित्र, किसका लेवल बढ़ाया जाए, किसका लेवल बढ़ाया जाए? हम्म?
आपके एग्जाम तक ही सीमित रहूँगा दोस्त, और मैं बेवजह लेवल नहीं बढ़ाऊँगा। और लेवल इतना है कि आप भी इस बात को जानते हैं। अगर क्लॉक पढ़ने में इतनी दिलचस्पी है तो कैट की क्लास लें, वहाँ पे दो दो तीन तीन घड़ियाँ होती है, सब घड़ियों को आपस में लड़ाया जाता है, वो तीन मिनट आगे तीन मिनट वो पीछे, ठीक है, वहाँ की बात उसके अकॉर्डिंग होती है। किसी को किसी प्रकार की दिक्कत, ये बात स्पष्ट है, कोई दिक्कत नहीं ना, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे चलते हैं, फिर उसी प्रकार के प्रश्न आपके समक्ष है, उसी आधार पे आप बनाएँगे जिस आधार पे आप बनाते आ रहे हैं उसी आधार पे। अभी जो बनाया आपने सेम फॉर्मेट है, सेम फॉर्मूला बताने का प्रयास करिए, वही आप करेंगे। सही समय अंतराल, और देखिए 60 मिनट का अंतराल, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तेज करना पड़ेगा। तो सही समय अंतराल कितना होता है, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह, और गलत आपका कितना है 60, दोनों के बीच का आप अंतर ले लीजिए। यदि आप दोनों के बीच का अंतर लेंगे, लेके देख सकते हैं, दोनों के बीच का अंतर लेंगे तो कितना हो जाएगा, ये साठ बटे ग्यारह हो जाएगा, दोनों के बीच का अंतर होगा या नहीं। दोनों के बीच का अंतर लेंगे तो डायरेक्ट साठ बटे ग्यारह बोले या पांच से पांच बटे ग्यारह हो जाएगा, होगा ना। और इन दो, इसे क्या बोलते हैं हम, साठ बटे ग्यारह ही तो बोलते हैं। तो दोनों के बीच का आप अंतर ले लें, इन दोनों के बीच का अंतर नहीं ले सकते, दोनों का अंतर नहीं ले सकते घटा के, तो आपने अंतर ले लिया। तो देखिए फॉर्मूला सिंपल है, अभी बताया था थोड़ी देर पहले, सही समय अंतराल माइनस गलत समय अंतराल गुना एक बटे गलत समय अंतराल गुना साठ गुना चौबीस, और ये मिनट में उत्तर आता है। अगर घंटे में चेंज करना है इस पूरे को क्या करिए, साठ से भाग दीजिए, साठ से भाग करने पे मिनट घंटे में परिवर्तित हो जाता है। तो आपने यहाँ पे क्या लिखा, साठ बटे ग्यारह <coughs> गुना कितना, गलत समय अंतराल कितना है साठ गुना साठ गुना चौबीस। ये जो उत्तर आपका आया, ये उत्तर किसमें आया, मिनट में आया। इसे यदि आप घंटे में चेंज करना चाहते हैं, घंटे में चेंज करना चाहते हैं तो किससे भाग करेंगे, इसे आप साठ से भाग कर देंगे यदि आप घंटे में चेंज करना आप चाहते हैं तो। कोई दिक्कत किसी साथी को, किसी प्रकार की कोई दिक्कत तो बताने का प्रयास करिएगा आराम से, किसी प्रकार की कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, और भला क्यों हो आपको दिक्कत, क्लियर है। तो इस प्रकार से आप प्रश्न का उत्तर क्या है दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे साठ मिनट की, लेकिन देखिए प्रश्न में खास बात है, चौबीस नहीं बोला आप प्रश्न में, प्रश्न देखिए क्या बोला, बाईस घंटे। जो पहले एक दिन की बात करता था आपको याद होगा, तो ध्यानपूर्वक देखें, पहले एक दिन, एक दिन का अर्थ पता क्या होता है, एक दिन का अर्थ होता है चौबीस घंटे।
इसलिए आप गुना 24 करते थे, इसलिए आप गुना 24 करते थे। फिर देखिए पिछले सारे प्रश्नों में क्या बोला बोला जाता था? एक दिन एक दिन एक दिन मतलब 24 घंटे, इसलिए आप 24 से गुना करते थे, इसलिए आप 24 से गुणा करते थे। परंतु इस वाले प्रश्न में आपसे कितना बोला? 22 घंटे बोला। तो इस बात का इल्म रहे, इस बात का ख्याल रखिएगा, हमें 22 करना पड़ेगा। और ये जो आता है उत्तर ये मिनट में, इसलिए आप 60 से भाग करते हैं। अब जिसको काटना आप काट सकते हैं आसानी से। 60 और 60 कैंसिल हो गया, और ये वाला 60 इससे कैंसिल हो गया, और 11 दूना 22 हो गया। ये किसमें चेंज हो गया? ये प्रॉपर तरीके से आपका दो घंटे में चेंज हो गया। किसमें चेंज हो गया? दो घंटे में चेंज हो गया। और दो घंटे को आप क्या कहते हैं? 120 मिनट कहते हैं। तो 120 मिनट क्या करना पड़ेगा? 120 मिनट तेज करना पड़ेगा। यदि आप विकल्प के अनुसार चलें तो विकल्प के अनुसार विकल्प डी इसका उत्तर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बेहतरीन रुचित राणा, बेहतरीन फिजा खान। दो घंटे वही, उसी को 120 मिनट कहते हैं। और आप यहाँ पे बात आती है कि यहाँ पे तेज होगा या धीमा, तो तेज करना पड़ेगा क्योंकि सुइयाँ 60 मिनट के अंतराल पे मिल रही है। इस प्रकार के प्रश्न को आप बना सकते हैं पहले, और फॉर्मूला आप याद रखिएगा। इसलिए ऐसा, ऐसी कोई चीज नहीं है जिसे आप समझ नहीं सकते, कोई चीज है ही नहीं ऐसी। अगर आप clock part one, part two, part three तीनों को देखें तो पूरी क्लास आपको मम्र समझ में आएगा। ये एक क्लास नहीं है क्लॉक की, क्लॉक के पिछले दो क्लास करवा चुका हूं, ठीक है। और मैंने आपको, मैं फिर पुनः दोहराता हूं, मैंने आपको वचन दिया था कि क्लॉक कंप्लीटली कंप्लीट करवाऊंगा अगर कोई टॉपिक शुरू करूंगा तो। दोनों के बीच का अंतर गुना एक बटा गलत समय अंतराल गुना साठ गुना चौबीस। अगले बिंदु पे चलते हैं। इस प्रकृति के प्रश्न पे कमांड कर लीजिए कि आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, कोई परेशानी ना हो, कोई समस्या ना हो, आसानी से प्रश्नों को टैकल कर सकते हैं। So please tell me all of you those who are watching right now, दोनों के बीच का आप पहले क्या करिए, अंतराल निकाल लीजिए, अंतर। सब करवा दूंगा, बेफिक्र है, सब करवा दूंगा। ये भी वैसे बनेगा प्रश्न, आप क्या कह रहा है, सत्तर मिनट के अंतराल पे मिलती है। टोटल कितने घंटे में, तो प्रश्न कह रहा है सतहत्तर घंटे में। कितने घंटे में, तो प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, सतहत्तर घंटे की बात कह रहा है। आइए पहले सही और गलत के बीच का अंतर लेते हैं। सही समय अंतराल आपको मालूम है, सही समय अंतराल क्या है, पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट, ये सही समय अंतराल है। और फिर इसे घटा दे और माइनस को इग्नोर करे, प्लस माइनस को इग्नोर करे, पहले घटा दे, घटेगा तो कितना आएगा आप ही बता दीजिए, कितना आ जाएगा यदि आप घटा देंगे सत्तर में पैंसठ से पांच बटे ग्यारह को, बता दीजिए मेरे दोस्त कितना आएगा, कितना आ जाएगा।
सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, कोई बता तो दे। जाहिर सी बात है यदि आप दोनों को सॉल्व करेंगे तो आप भी इस बात को जानते हैं, आप भी इस बात को जानते हैं कि कितना आएगा। ये आ जाएगा पचास बटे ग्यारह मिनट। सॉल्व कर लीजिए। आप कहेंगे सर आपने कैसे किया, तो आइए बच्चों की तरह हम समझते हैं। सात सौ बीस बटे ग्यारह मिनट हुआ, यदि आप इसे चेंज करेंगे तो ये सत्तर मिनट हुआ है ना। तो हमने एलसीएम ले लिया, तो एलसीएम ले लिया तो नीचे कितना आ गया, नीचे आपका ग्यारह आ गया, आ गया। तो ये कितना है सात सौ बीस, ग्यारह इस एलसीएम ग्यारह सते सतहत्तर, सात सौ सत्तर। तो दोनों के बीच का अंतर कितना होगा पचास, पचास बटे ग्यारह मिनट। तो आपने दोनों के बीच का अंतर ले लिया, वो कितना आया पचास बटे ग्यारह मिनट। गुणा किससे कर दे, गुणा सत्तर है ना, गुणा सत्तर है ना, तो एक बटा गलत समय अंतराल, सत्तर क्या है, गलत समय अंतराल है, सत्तर क्या है, गलत समय अंतराल है। और आप जानते ये क्या किया आपने, अंतर ले लिया। किसका अंतर ले लिया, गलत सही समय अंतराल, ये सही समय अंतराल है, सही समय अंतराल पैंसठ से पांच बटे ग्यारह, और सत्तर क्या है, सत्तर है आपका गलत समय अंतराल। ये मैं नहीं, ये प्रश्न में दिया है गलत समय अंतराल, और लिखा नहीं कि गलत समय अंतराल, आप समझ सकते हैं जब ये सही है तो ये तो गलत ही होगा ना। सत्तर मिनट पे पार कर लेती है प्रश्न कहता है, और पार कब कर, करती है आप जानते हैं, यदि एक घड़ी में मिनट और घंटे की सुइयां, घंटे की सुई को आप जानते हैं कि पैंसठ से पांच बटे ग्यारह मिनट में पार करती है। तो जाहिर सी बात है आपने अंतर ले लिया पचास बटे ग्यारह, और ये फॉर्मूला आप परिचित है, सही और गलत के बीच का अंतर बट गुना एक बट गलत समय अंतराल गुना साठ गुना चौबीस, ये मिनट में उत्तर आता है, बता चुका हूं। ये उत्तर किसमें आता है, मिनट में, गुना साठ और गुना चौबीस। लेकिन यहां पे देखिए चौबीस नहीं लिखेंगे क्योंकि वहां एक दिन की बात है, चौबीस घंटे की बात है, और यहां पे क्या है, सतहत्तर घंटे की बात है, तो गुणा सतहत्तर आप लिखते हैं। और ये जो उत्तर आपका आता है, ये जो मेरे दोस्त आपका उत्तर आता है, ये जो मेरे दोस्त आपका उत्तर आता है, ये जो आपका उत्तर आता है, ये उत्तर आता है मिनट में। ये उत्तर किसमें आता है, ये उत्तर आता है आपका मिनट में। और विकल्प देखना है कि विकल्प में उत्तर घंटे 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 में है, और हमें कम करना पड़ेगा या तेज करना पड़ेगा, क्योंकि सत्तर ज्यादा हो गया तो कम करना पड़ेगा, क्योंकि पैंसठ पे मिलती है, सत्तर ज्यादा कम करना पड़ेगा। तो पहले तो इसे हम साठ से भाग कर दें, या बाद में करें या पहले करें कोई बात नहीं, साठ से भाग कर दें, कर दें। जाहिर सी बात है जैसे आप भाग करते हैं ये साठ और ये साठ कैंसिल हो गया, ये जीरो और ये जीरो कैंसिल हो गया, ग्यारह सते सतहत्तर हो गया।
सात से, और ग्यारह और ग्यारह ये कैंसिल हो गया, तो आपने चेंज कर लिया, पांच बचा तो पांच क्या हो जाएंगे, पांच घंटे। पांच घंटे क्या करना पड़ेगा, पांच घंटे कम करना पड़ेगा, जिसे आप कहते हैं धीमी करना पड़ेगा। तो विकल्प में के अनुसार चले तो क्या हो जाएगा, पांच घंटे धीमी। ये भी हो सकता था, दो दो विकल्प है, यहां भी पांच घंटे यहां, लेकिन यह कंफ्यूज ना हो, हमें धीमी करना पड़ेगा क्योंकि ये ज्यादा है, सत्तर मिनट ज्यादा हमें धीमी करना पड़ेगा। पहले क्या था, साठ मिनट, हमें तेज करना पड़ेगा क्योंकि सही समय अंतराल था हमारा पैंसठ से पांच बटे ग्यारह, इससे ज्यादा था, तो हमें इसे क्या करना पड़ेगा, यहां तक लाने के लिए, इसके तक लाने के लिए इसे हमें क्या करना पड़ेगा, तेज करना पड़ेगा। तो हम क्या करते थे, तेज। अब देखिए ये सत्तर है और ये हमारा सही है, तो इसे, इसे हमें यहां तक लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, धीमी करना पड़ेगा, तो पांच घंटे कम करना पड़ेगा। सतहत्तर घंटे में, सतहत्तर घंटे में, बहुत बढ़िया। मुझे लगता है कि ये मैंने जोर दे के बताया, ये बात तो आपको समझ में आई होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, है ना, इसमें कोई दो राय तो है नहीं, ठीक है। और एक आपका ये रह जाता है स्लो एंड फास्ट का केस। तो ये इस तरह के प्रश्न तो आप बना ही सकते, बना चुके, वक्त हो चुका है और आपसे विदा लूंगा। और चूंकि आप सभी जानते हैं कि आज आधा घंटा पौने घंटा बफरिंग में समस्या हो गई, बाकी मुझे लगता है कि हम समय अंतराल की बात कर चुके हैं और जाहिर सी बात है लगभग बात कर चुके हैं और विदा लेता हूं आपसे। कुछ और बातें इसमें है बाकी, लेकिन इतना है कि आप सक्षम हैं। Thank you so much for joining. और मैं आपको एक बार फिर से बता दूं, पैट की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थी से आग्रह है कि पैट के क्लास को ज्वाइन करिए। दस बजे से क्लास एप्लीकेशन पे शुरू होगी। आज रैंकिंग पार्ट थ्री, पहला टॉपिक रैंकिंग करवा रहा हूँ। नौ तारीख को, दस तारीख को क्लास हुई, ग्यारह तारीख कल रक्षाबंधन की छुट्टी थी और बारह तारीख को, ठीक है, एप्लीकेशन की बात कर रहा हूं, अभिमन्यु बैच की बात कर रहा हूं, यूपी ट्रिपल एस सी पैट की बात कर रहा हूं। आज बारह तारीख है, आज जो क्लास है चलेगी दस बजे, अभी आठ बजे नौ बजे भी क्लास है, दस बजे क्लास REASONING की होगी। इसी प्रकार से ग्यारह प्रॉपर स्केड्यूल और टाइम टेबल है लेसन के साथ। आज कौन सा, जैसे आगे जो टॉपिक है, जैसे मैं तेरह तारीख को, तेरह तारीख को कोडिंग डिकोडिंग शुरू करूंगा दस बजे, तो प्रॉपर लेसन प्लान है एकदम सिस्टमैटिक तरीके से, और वो अच्छा रहता है, सिस्टमैटिक चीजें चलती है तो आपको भी पता चलता रहता है। ध्यान रखिएगा। Thank you so much for joining, धन्यवाद आपका तहे दिल से। और प्लीज Examपुर ऑफिशियल ऐप को, अ, डाउनलोड करें, फिर ज्वाइन करें और अपना ख्याल रखिएगा, खासतौर पे तबीयत का। मेरी भी तबीयत नासाज है लेकिन पहले से बेहतर है। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। अगली क्लास भाटी सर की होगी, UP CONSTABLE, UP CONSTABLE UP triple S C PET के विद्यार्थी ध्यान दीजिएगा। फिर दस बजे मोहित सर मैथ्स, ग्यारह बजे हिंदी की क्लास। धन्यवाद।